आज इस हिंदी दिवस समारों पर उपस्थित हैदरबाद नगर के सभी सम्मानिनी अनागरिक बंधों सभी सम्मानिनी अमाताओ बेहनों मंच परासीन परम सम्मानिनी श्री लूनिया जी मेरे सहयोगी भाई श्री धर्राओ जी अन्य सभी को मैं आज प्रणाम करता हूँ हिंदी दिवस के सायोजन पर बधाई देता हूँ शुब कामनाई देता हूँ और मेरा व्याख्यान प्रारम करने के पहले भारत के दो महान करांतिवीरों को भाव से प्रणाम करना चाहता हूँ जिनोंने हिंदी के लिए सारा जीवन अथक प्रयास किया एक थे परंपूजनिये स्वामी दयानंद सरस्वती जो मूलत है गुजरात में पैदा हुए जिनकी मात्र भाषा गुजराती थी लेकिन सारा जीवन हिंदी की स्थापना के लिए हिंदी का गौरव बढ़ाने के लिए हिंदी का सम्मान बढ़ाने के लिए काम करते रहे और उनके द्वारा जो इस्थापित संस्था आरे समाज उसने तो दक्षन भारत में विशेश रूप से आंध्यप्रदेश में हिंदी की स्थापना के लिए बहुत बढ़ा अंदोलन चलाया था एक समय था जब निजाम ने हिंदी पर पाबंदी लगाने का काम किया था कोशिश की थी उस समय आरे समाजी लोगों ने सारे देश में से एकठे होकर हिंदी की स्थापना का काम किया था तो उन्स सभी आरिसमाजियों को प्रणाम करता हूँ, परंपुजने स्वामी द्यानन जी को भावपूरवक प्रणाम करता हूँ, उनकी स्मृति को बंदन करता हूँ, जिनों ने हमें हिम्दी के सम्मान के लिए लड़ना सिखाया और उसका रास्ता दिखाया। इन पहली बार भारत देश में सन 1908 में, 29 मार्च 1908 को महात्मा गांदी ने घोशना की थी कि अब जल्दी ही हिंदी को भारत की राष्ट भाषा बना देना चाहिए, क्योंकि इसके अलावा दूसरी कोई भाषा नहीं है जो राष्ट भाषा का इस्थान ले सकती है। तब गांदी जी ने इसकी घोशना की थी और उसी के बाद से कॉंग्रेस ने इस हिंदी को महत्त देना और सम्मान देना शुरू किया था। आपको हैरान होने वाली बात कहूंगा कि 1918 के पहले कॉंग्रेस के जादातर प्रस्ताव अंग्रेजी में पास होते थे। कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी की जितनी बैठके हैं हुई 1918 के पहले जादातर प्रस्ताव अंग्रेजी में होते थे। जब महात्मा गांदी ने घोशना की उसके बाद से हिंदी में प्रस्ताव पास होने लगे और हिंदी का थोड़ा सा महत्व राजनेतिक लोगों के सामने बढ़ा। तो मैं महात्मा गांदी की इसमरती को प्रणाम करता हूँ जिनोंने हिंदी के लिए बहुत ताकत से बहुत जोर से सारे देश में प्रयास किया और इस हद तक प्रयास किया कि किसी भी छेत्र में महात्मा गांदी गए उन्नी सो अठारे के बाद हर जगे हिंदी में बोले। हर जगे हिंदी में बोले केरल गए तो हिंदी में बोले यहां आंदर प्रदेश आई तो हिंदी में बोले करनाटक गए तो हिंदी में बोले और एक दिन तोनों ने यहां तक कह दिया था कि सारी दुनिया को बता दो कि मोहंदास करमचन गांधी अंग्रेजी भूल गया आपको शायद ये सुनकर भी आश्रे होगा कि महात्मा गांधी की अंग्रेजी अंग्रेजों से अच्छी थी वो जब अंग्रेजी लिखते थे और अंग्रेजी में कई बार बात करते थे 1918 के पहले तो उनकी अंग्रेजी कई अंग्रेजों से अच्छी थी वो महात्मा गांधी ने ये एलान कर दिया कि सारी दुनिया को बता दो कि मोहंदास करमचन गांधी अंग्रेजी भूल गया और वो सच में भूल गये उसके बाद से 29 मार्च 1918 के बाद एक दिन भी ऐसा नहीं आया जब महात्मा गांधी ने अंग्रेजी में बात की हो या अंग्रेजी में लिखा हो या अंग्रेजी में किसी को संबोधित किया कई बार ऐसे मोके आये जब लंदन में उन्हें अंग्रेजों से बात करनी थी तो भी उन्होंने हिंदी का अग्रे रखा और अंग्रेजों ने कहा कि आप तो अंग्रेजी जानते हैं तो उनका मैं भूल गया जानता तो था अब मैं भूल गया तो अंग्रेजों को उनकी हिंदी समझने के लिए दुभाशिया रखना पड़ा ऐसे हिंदी के प्रबल आगरही महत्मा गांदी ऐसे ही प्रबल आगरही परम पुझने स्वामी दयानन सरस्वती इन दोनों को प्रणाम करते हुए मेरे व्याख्यान के शुरुवात करूँगा हम सब हिंदी दिवस मनाते हैं 14 सितंबर को सारे देश में और ये शायद हमें इस बात की याद दिलाने के लिए है कि हिंदी को अभी राश्वभाशा का इस्थान मिलना बाकी है इसलिए हर साल हम अपने को तयार करते हैं और अपने संकल्पों को नया करते हैं ताकि अगले एक साल तक जहां जहां संबभ हो लड़ सकें हमारे भारत का दुर्भाग्य है सच बात है कि आज़ादी के 64 साल के बाद भी हमारी राश्वभाशा को हम समवेधानिक इस्थान नहीं दिला पाए और सम्वेधाने की स्थान चुकी नहीं है हिंदी को इसलिए सरकारी महकमे में, सरकारी कामों में हिंदी की इज़त नहीं है ये सच है कि भारत में सबसे ज़्यादा हिंदी बोली जाती है हिंदी पढ़ी जाती है, हिंदी समझी जाती है सबसे ज़्यादा और भारत के अलावा दुनिया में इस समय दूसरे नमबर की सबसे बड़ी भाषाओं में दूसरे नमबर की भाषा है, हिंदी पहले इस्थान पर मानी जाती है चीनी भाषा, 138 करोड लोग उसे बोलते हैं, समस्ते हैं, सुनते हैं, पढ़ते हैं उसके बाद करीब 120 करोड लोग हैं सारी दुनिया में जो हिंदी बोलते हैं, समस्ते हैं, पढ़ते हैं, जानते हैं और इन 120 करोड में 100 करोड से ज़्यादा तो भारत में हैं और करीब 20 करोड भारत के बाहर है दुनिया में ऐसे कई देश हैं जैसे मौरिशस है जहां पर हिंदी बोली जाती है पढ़ी जाती है समझी जाती है सूरी नाम है जहां पर हिंदी बोली जाती है समझी जाती है पढ़ी जाती है ऐसे करीब 5-7 देश हैं भारत के अलावा तो इन सभी देशों में और भारत में हिंदी बोलने पढ़ने समझने वालों की संख्या 120 करोड है तो चीनी भाषा 138 करोड और हिंदी 120 करोड दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी भाषा है हिंदी लेकिन हमारे देश में दुरभाग्य ऐसा कि हम इसको समवेधाने के स्थान नहीं देला पाए या समवेधाने के इज़त नहीं देला पाए उसका कारण है और वो कारण है हमारे देश की राजनेतिक व्यवस्था हमारे देश की राजनेतिक व्यवस्था के बारे में एक पुरानी बात कहते हुए शुरू करता हूँ जब हम आजाद होने वाले थे और अंग्रेजों ने ये तै कर लिया था कि भारत से वो चले जाएंगे ये बात है सन 1945 के आसपास 1945 में अंग्रेजों ने लगभग अगस्त के महिने में 15 तारिख को 15 अगस्त 1945 को अंग्रेजों ने ये पक्का कर लिया था कि वो भारत से चले जाएंगे उसी समय दूसरा विश्यूद समाप्थ हुआ था और जापान ने अंग्रेजों के सामने आत्म समर्पन किया था भले जापान ने अंग्रेजों के सामने आत्म समर्पन कर दिया हो लेकिन अंग्रेजों की हालत बहुत खराब थी एक तरह से कहा जा था उस जमाने में कि दूसरा विश्यूद जीतने के बाद भी वो हार गए थे और हिटलर हारने के बाद भी जीत गया था उसमें हुआ ये था कि इंग्लेंड पूरी तरह से तबाह हो गया था अर्थ व्यवस्था चौपट हो गई थी राजनी थे पूरी बिलकुल नपुनसक और दिवालियपन की तरफ थी इंग्लेंड में जो नेता थे इंग्लेंड के वो नेकदम निश्प्रभावी थे विंस्टन चर्चिल जो एक जमाने में कभी बहुत बड़ा आईकॉन माना जाता था वो बिलकुल निश्प्रभावी था क्लेमेंट एटली बहुत बुरे हाल में था तो राजनेतिक रूप से डावाडोल इस्तिती थी आर्थिक रूप से बहुत कमजोर हो गया था इंग्लेंड कार खाने बंद हो चुके थे कमपनिया दिवालिया थी लोगों को खाने के लिए नहीं मिल रहा था रोजगार खतम हो गए थे बेकारी बढ़ रही थी अंधा दुंद अंग्रेजों की अर्थ व्यवस्था मंदी और मंदी और मंदी की तरफ जा रही थी ऐसी इस्तिती में अंग्रेजों को लगा कि भारत में रहना आप संभव नहीं है क्योंकि भारत को समालने के लिए बहुत सारे पैसे खर्चो रहे थे उनके और भारतवासियों ने उनका सहयोग करना बंद कर दिया था भारतवासी जो उनको टैक्स दिया करते थे वो उन्होंने बंद कर दिया था तो अंग्रेजों को टैक्स मिल नहीं रहा था और भारत में ये स्वदेशी आंदोलन की इतनी जोरदार पूरे देश में लहर चल रही थे कि इस्ट इंडिया कंपनी का कुछ बिक नहीं रहा था यहां पर तो अंग्रेजी व्यापार लगबग खतम सा हो गया था भारत के लोगों ने टैक्स देना बंद करके अंग्रेजों की कमर तोड रखी थी और यहां महात्मा गांदी और सरदार पटेल जैसे नेताओं ने लोगों से कह रखा था कि टैक्स नहीं देना भले जेल में चले जाना तो लोग उस पर आचरन कर रहे थे तो हर तरफ से अंग्रेजों को लगा कि अब भारत में रहना संभव नहीं तो उन्होंने तैक्र लिया था कि भारत से चले जाना है और ये बात अंग्रेजों ने अपने सबसे बड़े सहयोगी अमेरिका को बताई थी उस समय इंग्लेंड की पार्लेमेंट से अमेरिका के राश्वपती को एक पत्र गया था उसमें ये बताया गया ये जो मैं कहानी कह रहा हूँ ये सब उस पत्र में लिखा गया कि हमारी आर्थिक इस्तिती बहुत खराब हो चुकी है राजनेतिक इस्तिती बहुत कमजोर हो गई है सामाजी के स्थिती बहुत खराब है हम भारत को अब जादा दिन नियंतरण में नहीं रख सकते लिहाजा हमें भारत को आजाद करना है ऐसा पत्र लिखा गया ब्रिटिश प्रधान मंतरी की तरफ से उस पर लीडर ओफ दा उपोजीशन के भी हस्ताक्षर थे माने विपक्ष और सत्तापक्ष दोनों ने मिलके वो पत्र लिखा था पत्र गया अमेरिका के राश्रुपती के पास अब उसके बाद वहां से जो पत्र आया वो बहुत महत्तुका है जो दूसरा पत्र आया अमेरिका के राश्रुपती ने अंग्रेजों के प्रधान मंत्री और अंग्रेजों के विपक्ष के नेता को लिखा और उसमें उन्होंने कहा कि आप भारत को आजादी दे रहे हो ठीक है ये आपकी मजबूरी है क्योंकि अब जादा दिन आप भारत पर राज नहीं कर सकते लेकिन मेरा एक सुझाओ हमेशा ध्यान रखें आप और वो सुझाओ ये है कि भारत को आजादी देने के बाद भी भारत को वेस्टरन और्बिट में ही रखना है फिर से सुनाता हूँ वो अंग्रेजी का पत्र है मैं हिंदी करके बता रहा हूँ अंग्रेजों को अमेरिका का राश्वपती कह रहा है कि भारत को आजादी दे रहे हैं ये आपकी मजबूरी है आप नहीं समाल सकते ठीक है मैं समस्ता हूँ ये मजबूरी लेकिन मेरा सुझाओ है एक तरह से वो ओर्डर है सुझाओ नहीं वो आदेश है कि मेरा आदेश है कि भारत को वेस्टरन और्बिट में ही रखना है माने आजादी के बाद भारत अपने स्वदेशी के रास्ते पे ना जाने पाए इसका ध्यान रखना है आगे एक और वाकिय उसने लिखा कि अगर भारत आजाद होने के बाद अपने रास्ते चल पड़ा जिसको हम स्वदेशी का रास्ता के हैं, स्वराजी का रास्ता के हैं, स्वतंतरता का रास्ता के हैं अमेरिका का राश्रोपती कह रहा है उस पत्र में कि भारत आजाद होने के बाद अगर अपने रास्ते पर चल पड़ा तो हम सब का जीना मुश्किल हो जाएगा हम सब से मतलब पूरा अमेरिका पूरा यूरो हम सब का जीना मुश्किल हो जाएगा क्यों? क्योंकि हम भारत के उपर बहुत कुछ निर्भर है और हम माने पूरा यूरोप, पूरा अमेरिका तो हम भारत के उपर निर्वर हैं अगर भारत ने अपना रास्ता बना लिया तो हम तो डूप जाएंगे, हम तो कहीं के नहीं रहेंगे वो कह रहा है हमारी अर्थव्यवस्था, हमारी राजनीत हमारी दुनिया में चलने वाली दादागिरी ये सब भारत के साथ रहने पर ही है अगर भारत अलग हुआ और अपने रास्ते पर चल पड़ा तो दुनिया से तो हमारी दादागिरी जाएगी ही हमारी अर्थव्यवस्था भी डूबेगी, हम भी डूबेंगे ये पत्र अब तक सीक्रेट था लेकिन अब ये पत्र खुला थोड़े दिन पहले मुझे एक मेरे वित्र ने बताया, लंदन में रहते हैं कि ऐसा एक पत्र यहां लाइबरी में पड़ा हुआ है ब्रिटिश पार्लिमेंट की लाइबरी में तो पिछले साल में लंदन गया था परमपुजने स्वामी रामदेव जी के साथ ग्लासगो में हमारा एक केंद्र का उधगाटन हुआ था श्रीदर भाई भी थे तो ये लोग तो जल्दी लोट आए मैं 18 दिन रुका उसी पत्र के लिए कि मुझे वो देखना है पढ़ना है और ना सिर्फ देखना है पढ़ना है बलकि उसकी फोटो कॉपी कराने और समय आने पर सब भारतवासियों को दिखाना है तो भारत की जो आज की दुरुव्यवस्था है उसके मूल में मैं उस पत्र को मानता हूँ हाँ और थोड़े दिन में आस्था चैनल पर आपको मैं वो दिखाऊँगा पत्र वो पत्र भी दिखाऊँगा आस्था पे संसकार पे और उस पर मैं एक पुस्तक भी लिख रहा हूँ क्योंकि वो एक पत्र है ऐसे हजारों पत्र है जो कभी विंस्टन चर्चिल ने अमेरिका की राष्ट्रोपती को लिखे कभी अमेरिका की राष्ट्रोपती ने विंस्टन चर्चिल को लिखे कभी एटली ने अमेरिका की राष्ट्रोपती ने एटली को लिखे अमेरिका और इंग्लेंड के बीच में ये जो पत्रा चार हुआ है ऐसे शायद बीस हजार पत्र होंगे उन में से कुछ अभी हमारे हाथ में आये है उनको हम सारे देश के लिए सारजनिक करेंगे तो हमारी आज की दुर्व्यवस्था की जड़ें कहां है वो हमें अंदाजा लगेगा ये पत्र में बहुत इसपश्टा के साथ अमेरिका की राश्टोपती ने कह दिया कि आजादी दे दो भारत को लेकिन रखना इसको वेस्टरन और्बिट में है परिणाम क्या हुआ कि अंग्रेजों ने इस पत्र को अपनी नीती का अधार बनाया एटली और चर्चिल दोनों ने मिलकर तै कि भारत की आजादी देनी है तो उसकी शर्तें क्या होनी चाहिए कंडिशनल शर्तों पर आजादी आजादी कभी शर्तों पे ना ली जाती है ना दी जाती है लेकिन भारत के आजादी शर्तों पे आई क्योंकि अमेरिका की राष्ट्रपती ने जब ये कह दिया इनको तो इनकी अकल में बात बैठ गई कि भारत को अपने साथ ही रखना है क्योंकि इतना बड़ा बाजार है भारत दुनिया के किसी भी देश में संभव नहीं है कई कारुनों से वो भारत को अपने नजदीक रखना चाहते थे इसमें वो सफल हुए और सफल कैसे हुए जब उन्होंने आजादी दी हमें तो उसके लिए एक बाकाइदा समझोता किया ट्रांसफर ओफ पावर एग्रिमेंट और उसमें जो शर्तें रखी उन शर्तों के चक्कर में आज तक हिंदी हमारी समवैधानिक राष्ट्रभाशा नहीं बन पाई शर्तें वहाँ है हम कई बार सोचते हैं कि शायद हमारे नेताओं की अकल को कुछ कमी आई या हमारी नेताओं की हिंदी निष्ठा कम हुई या हमारे नेताओं में हिंदी प्रेम कम हुआ या हमारे नेताओं में राष्ट्रभाशा के प्रती उतना संबान नहीं रहा हमारे मन में शायद ये विचार आते हैं इसलिए हिंदी को सम्वेधाने की स्थान नहीं मिला ये सब बातें दोयम हैं बाद की हैं मुख्य बात है अमेरिका के राश्ट्रोपती ने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री और संसत को इस बात के लिए तयार कर लिया कि भारत को आजादी दे के भी अपने नजदीक ही रखना है वेस्टन और्बिट एक मुहावरा है और वो मुहावरे में सब कुछ आ जाता है माने भारत की आजादी के बाद भारत की भाशा ना हो भारत की भूशा ना हो भारत का भोजन ना हो भारत का भजन ना हो भारत की भेशज ना हो भारत का कुछ भी न हो बस भारत आजाद हो नाम के लिए कहने के लिए बाकी भारत का कुछ न हो जो भी कुछ हो वो अंग्रेजों का हो अंग्रेजों की भाषा हो अंग्रेजों की भूशा हो अंग्रेजों का भोजन हो अंग्रेजों का भजन हो अंग्रेजों की बेशज हो सब कुछ अंग्रेजों का हो बस भारत कहने को आजाद हो तो उसी तरह की आजादी हमने ली आधी अधूरी ट्रांसफर ओफ पावर एग्रीमेंट पे हमने समझोता किया और उसमें अंग्रेजों की उन सब शर्तों को मान लिया जो हमारे लिए बहुत शर्म ना की परिणाम ये हुआ कि भारत की आजादी के बाद भी भारत की कोई राष्ट भाषा नहीं बन पाई क्योंकि अंग्रेजी ने वो जगे अभी तक खाली नहीं की इस देश के लिए भारत के लोगों की भूशा आज हम सब देखें अपने अपने आपको ये आलोचना की दृष्टी से नहीं कह रहा हूँ ये मैं अपनी मानसिकता को समझने की दृष्टी से कह रहा हूँ कि ज़्यादातर पढ़े लिखे भारत वासियों की भूशा क्या है वही अंग्रेजों का शर्ट, अंग्रेजों की पेंट, अंग्रेजों की टाई, अंग्रेजों का कोट, अंग्रेजों की नेक टाई, अंग्रेजों का ओवर कोट, अंग्रेजों का पी कैप, वही तो बूशा है, पढ़े लिखे लोगों की ये ठीक है कि जो बिना पढ़े लिखे लोग हैं वो जादा स्वदेशी हैं, जादा भारती है और वो शायद इसलिए जादा स्वदेशी, जादा भारती हैं कि वो पढ़े लिखे नहीं है पड़ लिख जाते तो शायद वो भी चले जाते उधरी जैसे हम चले गए तो हमने जो आजादी लाई उसी में खोट है उसी में अधूरापन है और वहीं गड़वड़ी है अगर ये ट्रांसफर अफ पावर एग्रिमेंट नहीं होता सत्ता के अस्तांतरण का समझोता नहीं होता तो शायद भारत कुछ और होता दुनिया में भारत के पहले सत्तर देश अंग्रेजों के गुलाम होए उन सभी देशों ने आजादी पाई अंग्रेजों की गुलामी से लेकिन किसी भी देश ने अंग्रेजों के साथ ऐसा कोई समझोता नहीं किया अंग्रेजों ने कोशिश की लेकिन किसी भी देश ने ऐसा समझोता मानने से इंकार कर दिया सबसे आखीर में जो देश आजाद हुआ अंग्रेजों की गुलामी से जिसको हम दक्षण अफरीका कहते हैं वहां की जंता ने भी अंग्रेजों से कोई समझहता करने से मना कर दिया उनका कहना था कि हम आजाद होंगे तो अपनी शरतों पर अंग्रेजों की शर्तों पर नहीं लेकिन भारत एक ऐसा देश जिसने अंग्रेजों से आज़ादी के लिए समझोता किया और उस समझोते के आधार पर अंग्रेजों ने कानून बनाया उस कानून के हिसाब से भारत को आज़ादी दी गई उस कानून का नाम है The Indian Independence Act 3 जुलाई 1947 को ये कानून ब्रिटेन की संसद में पास किया गया और उसके बाद भारत को आजादी दी गई अब जरा सोचो तकनी की रूप से कि किसी कानून के आधार पर हमको आजादी मिली है कल को लंदन की संसद उस कानून को वापस ले ले रद कर दे तो क्या होगा ये अलग बात है कि अब अंग्रेजों में उतना दम नहीं बचा कि वो यहां आकर हम पर राज कर पाएं वो बहुत कमजोर हो गए हैं देश बहुत कमजोर हो गया है सारी दुनिया में उनकी दादागिरी खतम हो गई है सारी दुनिया से उनका दब दबाखभा खतम हो गया है ये सही बात है लेकि तक्नीकी प्रशन है वो ये कि कल को इंडियन इंडिपेंदेंटेंस अक्ट अगर रिपील कर दिया जाए जिसके आधार पर आपको आजादी मिली तो आपकी हैसियत क्या होगी बहुत गंवीर प्रश्ण है और यह जो इंडियन इंडिपेंडेंडेंस एक्ट है इसी की जड़ में है हिंदी राष्ट भाषा ना बने इसी की जड़ में अंग्रेजी ही भारत पर लदी रहे इसी की जड़ में है इसी की जड़ में है कि भारत का समाज दो संप्रदायों के आधार पर बटे हिंदू और मुसल्मान दुनिया में किसी भी देश के बटवारे संप्रदायों के आधार पर नहीं हुआ करते किसी भी देश में भारत में हुआ बटवारा वो इसी कानून के आधार पर अब हमारे देश की संसद में जब जब मैंने ये सवाल उठाया संसद में मतलब सांसोदों से वो गया दे राजी भाई हमारा तो संविधान लागू हो गया ना 250 को तो अब इसका तो कोई मतलब नहीं है मैंने का आप तकनी की रूप से ये कह रहे हैं कि हमने संविधान लागू कर लिया तो अब इसका कोई मतलब नहीं है लेकिन क्रियात्मक रूप से तो सब कुछ वही दिख रहा है इस देश में जो लिखा गया है हमारी सरकार के कई जिम्मेदार मंत्रियों से मैंने इस विशे पे बात की कि इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट का क्या है अगर हम वापस अंग्रेजों से ये अनुने विने ना करें या अंग्रेज हमारी बात ना माने और वो रिपील करने तो क्या है तो कहते हैं जी हमने तो सम्विधान लागू कर लिया 1950 से अपना तो Transfer of Power Agreement की जो कंडीशन है वो आपने खतम क्यों नहीं किये इस देश एक तरफ सरकार हमको समझाती है कि भई हमने 1956 जनवरी को अपना सम्विधान लागू कर लिया अब ये Transfer of Power Agreement जो है वो निश्प्रवावी है ठीक है मैं मान लेता हूँ आपकी बात सच है तो Transfer of Power Agreement की कंडीशन क्यों लागू है इस देश पर Transfer of Power में लिखा गया कि अंग्रेजों के जाने के बाद अंग्रेजी भारत में चलेगी क्यों चल रही है अंग्रेजी भारत में आप कहते हो कि हमने भारत का सम्विधान लागू किया तो अंग्रेजों की शर्त को पहले खतम करो तभी तो भारत के सम्विधान का कोई मतलब है अंग्रेजी अभी भी चल रही Transfer of Power Agreement में कहा गया कि अंग्रेजों के जाने के बाद अंग्रेजों का ये प्रशाशनिक धाचा ICS जिसको हम आजकल IAS कहते है IPS, IRS, IFS, All India Services के जो कैडर में सारा है ये वैसे का वैसे ही चलेगा अंग्रेजों के जाने के बाद क्यों चल रहा है अगर आपने भारत का सम्विधन लागू कर दिया तो भारत के सम्म्विधन में ये ICS की जगह क्यों हैं अभी भी जो अंग्रेजों के जमाने में थी गुलामी के लिए फिर इससे भी जादा अंग्रेजों के बनाए हुए कानून क्यों लागू है अभी भी इस देश में हमारे किसान रोज लाठियां खा रहे हैं गोलियां खा रहे हैं अंग्रेजों के कानून के खिलाफ संगर्श करते हुए जिसका नाम है लेंड एक्यूजिशन एक्ट 1840 में बना डलहुजी ने इसको लागू कराया और 1894 में इस कानून को और कड़ा करके लागू किया गया तब से लेके लगातार ये चला आ रहा है और आप कहते हो कि हमने भारत का संविधान लागू कर लिया तो मजाग किया आपने तो भारत के संविधान के साथ और धोखा दिया भारत के लोगों को धोखा क्या दिया संविधान में लिखा We the people of India हम भारत के लोग इस पूरे संविधान को आत्मारपित करते हैं और कभी भारत के लोगों से पूछा नहीं आपने कि ये लोग इस संविधान को आत्मारपित कर रहे हैं या कुछ नेता जो अंग्रेजों के प्रभाव में है वो इस सम्विधान को आत्मार्पित कर रहा है आपको मालूम है हमारी जो सम्विधान सभा बनी उसमें 85 प्रतिशत से जादा नेताओं को अंग्रेजों ने सलेक्ट किया सम्विधान सभा के लिए अंग्रेजों ने सलेक्ट किया और अंग्रेजों ने चुन-चुन कर उन नेताओं को सम्विधान सभा में रखा जो अंग्रेजों के हमेशा से समर्थक थे और अंग्रेजों को आदर्श मानते थे सम्विधान सभा में ऐसे नेता रखे ही नहीं गए जो अंग्रेजों की हमेशा से خिलाफत करते थे और अंग्रेजों के धुर विरोधी थे उनको रखा ही नहीं गया बहुत नेता थे ऐसे इस देश अब नाम लेने की जरुरत नहीं तो हमारे देश का संविधान बना उन लोगों के द्वारा जो अंग्रेजों ने चुने थे और अंग्रेजों ने बनाया था एक ड्राफ्ट जिसका नाम था Government of India Act 1935 में और Government of India Act की जब बहस हुई थी ब्रिटेन की संसद में तो उस बहस का एक वाक्य सुनाता हूँ आपको सारे ब्रिटेन के संसद अंग्रेजों की लोकसभा में ये कह रहे थे कि भारत को एक हजार साल तक गुलाम बना कर रखने के लिए इस से अच्छा कानून नहीं हो सकता Government of India Act एक हजार साल तक भारत को गुलाम बना कर रखने के लिए Government of India Act से अच्छा कोई कानून नहीं हो सकता इसलिए उन्होंने ये कानून 1935 में पास किया और भारत में इसको लागू कराया और भारत की सम्विधान सभाने इसको सम्विधान की आत्मा बनाया Government of India Act आप किसी दिन चाहें तो एक छोटा सा प्रयास करें कोशिश करें Government of India Act की कौपी किसी भी कानून की पुस्तक बेचने वाली किताब की दुकान में मिल जाएगी आप ले लो 1935 के और भारत के सम्विधान की प्रती कहीं भी मिल जाएगी दोनों के एक एक पन्ने मिलाते जाओ तो आपको पता चलेगा कौमा फुल स्टॉप भी नहीं बदला गया Government of India Act के सारे प्रावधान भारत का सम्विधान बन गए बहस भी नहीं हुई कि हम कर क्या रहे हैं अब हुआ क्या कि एक तरफ हमने भारत के लोगों से ये कहा कि हमने हमारा सम्विधान बना लिया है और उसको 26 जनवरी 1950 को आतमारपित कर लिया है दूसरी तरफ वो सम्विधान में वो सारी शर्ते आपने रखी जो अंग्रे जोने Government of India Act में रखी थी तो ये एक तरह से भारत के करोणों लोगों के साथ धोखा और जब अब मूल बात पर मैं आता हूँ जब सम्विधान सभा में ये बहस आई कि भाई कानून कौन से होंगे तो बना दिया कि जो अंग्रे जोने लगाये हैं वो ही कानून हम चलाते रहेंगे तो बात खतम हो गई वहीं पर कुछ बहस करने की कोशिश की गई तो मैं बताओंगा अब जब बात शुरू हुई सम्विधान सभा में कि कानून कौन से होंगे तो सब ने मिलके तै कर लिया 319 सदस से हमारी सम्विधान सभा में एक मत पर सहमत हो गए कि थोड़े दिन तो यही कानून चलाओ जो अंग्रे जोने बनाए फिर उसके बाद दूसरा प्रशन आया कि प्रशाशन कैसा होगा तो 319 सदस से इस पर सहमत हो गए कि थोड़े दिन यही प्रशाशन चलाओ जो अंग्रे जोने चलाया ICS, IFS, IRS, IPS इसी से चलाओ फिर बात आई कि भाषा तुर्ण का भाषा वही है जो अंग्रे जोने चलाई तब बबंडर खड़ा हुआ और गांदी जी की जो बात आपने पूछी, यहां गांदी जी ने कहा कि अगर ये सम्विधान बन रहा है भारत का गांदी जी तो पहले ही यहां से चले गए, सम्विधान पूरा होने से पहले, लेकिन सम्विधान बनने की प्रक्रिया महात्मा गांदी के सामने शुरू हो गई थी सम्विधान सभा की कुछ बैठके गांदी जी के जिंदा रहते रहते हो चुकी थी तो उन बैठकों में जब ये बात आने लगी कि कानून वही जो अंग्रेजों के बनाए हुए प्रसाशन वही जो अंग्रेजों का बनाई हुई फिर जब भाषा की बात आई तो उसमें तै कर लिया इन सब सदस्यों ने मिलके कि भाषा वही जो अंग्रेजों ने चलाई मने अंग्रेजी हिंदी की बाती कोई ना करे तब गांदी जी के सामने ये बात आई तो उन्हों ने कहा पंडित जवारला नहरू को बुलाया बहुत गुस्से में उन्होंने कहा जवाहर इस सम्विधान को फाड़ कर रद्धी की टोकरी में फेक दो ये था गांदी जी का रोड़ पंडित नहरू ने कहा कि बापू ये तो हम बड़ी मेहनत से बना रहे हैं तो उन्हों का कि तुम भारत को दुबारा गुलाम बनाने की तैयारी कर रहे हैं सम्विधान नहीं बना रहे हैं और ये भारत अब जो गुलाम बनेगा वो गुलामों का गुलाम होगा पहले भारत अंग्रेजों का गुलाम अब की बार गुलामों का गुलाम तो नहरू जी के समझ में नहीं आया तो गांदी जी ने का कि देखो तुम अंग्रेजों के गुलाम और भारत तुमारा गुलाम तो गुलामों का गुलाम तो गांदी जी कह रहे हैं कि ये स्थती तो बहुत खराब है इसको तो रद्दी की टोकरी में फेको और गुसे मुनने का कि नहीं फेका तो मैं जलाओंगा फिर इसको और तुम याद रखो कि फिर ये सम्मिधान जलाने के जुरूम में मैं गिरफतार होँगा और मेरी जगे तुमारी जेल में होगी मैं तुमारी जेल में रहूंगा जैसे अंग्रेजों की जेल में रहता था उसके थोड़े दिन बाद गांदी जी की हत्या हो गई वो सब कहानी आप जानते हैं गांदी जी के चले जाने के बाद गांदी जी के जो परम शिश्ष माने जाते हैं इस देश में आचारे बिनोवा भावे उनके सामने ये सम्विधान तयार होकर प्रस्तुत किया गया क्योंकि 1950 में गांदी जी तो जीवित नहीं थे आचारे बिनोवा भावे थे और गांदी जी उनको बोल कर गए थे कि ये मेरा पहला सत्याग रही पहला शिश है तो सारा देश महात्मा गांदी के उत्तरा धिकारी के रूप में आचारे बिनोवा जी को देखता था और इसी क्रम में आचारे बिनोवा जी को सारे देश में भूदा नांदोलन के लिए जन समर्थन मिला था तो जब बिनोवा जी के सामने ये सम्विधान तयार होकर आया अच्छे से बढ़िया कौपी बना के जिल विल चड़ा के तो उन्होंने पढ़ा और देखा तो उन्होंने का इसमें तो बापू की एक भी बात नहीं बापू हिंदी की बात करते थे हिंदी राष्ट्र भाषा होनी चाहिए इसमें हिंदी का कोई प्राविजन ही नहीं है प्रावदान नहीं बापू कहते हैं ग्राम सराज होना चाहिए इसमें तो कहीं कोई जगे नहीं है उसके लिए बापू कहते थे कि सब कुछ स्वदेशी होना चाहिए यहां तो सब कुछ विदेशी दिख रहा तो आचायर बिनुवा भावे जी ने बहुत कड़ा पत्र लिखा पंड़ जवारला नहरू को और वो पत्र इतिहास में दर्ज है उन्होंने कहा कि मैं भी इस सम्विधान को जलाना चाहूँगा और इसको रद्दी की टोकरी में तुम मैंने फेकी दियाए जलाऊंगा तब जब तुम अभी नहीं मानोगे तो हमने सारे देश को कहा कि हमने सम्विधान लागू कर दिया और ये बोलकर अंग्रेजों के किये हुए दस्तावेज और समझोतों को हमने ढख दिया ताकि बहस ना चले इस तेश में क्योंकि बहस चलती और वो यही चलती कि आजादी का मतलब क्या जब अंग्रेजों की शर्तों पर हम अपने देश के रास्ते बना रहे हैं तो आजादी का मतलब क्या तो भारत में ऐसी कोई बड़ी बहस ना चले इसके लिए सम्विधान ले आए और सम्विधान में वो सब उन्होंने डाल दिया जो अंग्रेज चाहते थे Government of India Act के माद्यम से हजार साल भारत को गुलाम रखने के लिए इसलिए हिंदी अभी तक हमारे सम्विधान की भाषा नहीं बन पाई इसलिए हिंदी को सम्विधानिक दरजा नहीं मिल पाया क्योंकि Government of India Act और अंग्रेजों से किया गया Transfer of Power Agreement दोनों हिंदी विरोधी हैं हिंदी को नकारते हैं क्योंकि हिंदी को अंग्रेज इसलिए नकारते हैं कि हिंदी अगर भारत में आती है तो भारत अपने रास्ते पर चल पड़ेगा क्योंकि कोई भी देश अपना रास्ता बनाता है तो उसकी नीव राश्ट भाशा ये मात्र भाशा यही होती है हम अपना भवन निर्मान करें कितना भी अच्छा कितना भी सुन्दर भवन की जो नीव है वो राश्ट भाशा है किसी भी राश्ट की जो बड़ी इमारत हमें दिखाई दे भव्व seis भव्व उस इमारत के जो नीव के पत्थर है वो उस राश्र की भाशा है बिना राश्र की भाशा के राश्र गूंगा है बिना राश्र की भाशा के राश्र धूरा है बिना राश्र की भाशा के राश्र बेतरतीब है अव्यवस्थित है और हिंदी अगर आ जाए तो ये राश्टर व्यवस्थित हो जाए इसकी दिशा ठीक हो जाए इसकी दशा ठीक हो जाए ये अपने स्वदेशी के रास्ते पर चल पड़े और ये शायद दुनिया में सबसे आगे निकल पड़े ऐसी संभावनाएं हैं इसलिए अमेरिकन राष्ट्रपती ने का कि भारत को आजाद कर दो लेकिन रखना वेस्टरन और्बिट में ताकि हम अपने स्वदेशी रास्ते पे ना चल पड़े हिंदी इसलिए हमारे सम्विधान की भाषा नहीं बन पाई राष्ट्र भाषा नहीं बन पाई और फिर जब बहुत ज़्यादा हंगामा मचा एक बहुत महान व्यक्ति उनका भी जिक्र करना बहुत जरूरी है आचारे राम मनुहर लोहिया महात्मा गांदी के चले जाने के बाद इस देश में हिंदी के सवाल पर सबसे प्रकरता के साथ जिनोंने सारे देश को जग जोरा वो आचारे राम मनुहर लोहिया उनके एक सहयोगी अच्चुत पटवर्धन उनकी एक सहयोगी अरुना आसफली इनके एक सहयोगी परहम सम्मान निये जह प्रकाश नारायन ये चार-पांच लोगों का एक समू हुआ करता था जो नहरू जी के साथ होते हुए नहरू जी का विरोधी था और इस समू ने दबाव बनाया कि महत्मा गंदी बोल कर गए हिंदी राश्र भाषा होगी अब क्यों नहीं हो रही है क्या देर हो रही है तो सम्विधान पढ़के सुना दिया गया तो जब बार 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 ये बात आने लगी तब हमारे देश के सम्विधान को बनाने वाले नेताओं ने अपनी शरम को छुपाने के लिए एक सम्विधान में संशोधन करके एक प्रावधान डाल दिया कि पंद्रे साल के बाद हिंदी को राष्ट भाषा बना दिया जाएगा जब बहुत ज़्यादा दबाओ पड़ा तब और ये दबाओ को एक तरफ से निश्प्रभावी करने के लिए हमारे दिल्ली के नेताओं ने दक्षुन के नेताओं को भड़काया हिंदी के खिलाफ आप सभी जानते हैं तमिल नाडू में आंदोलन चला वो दिल्ली के नेताओं ने बढ़काया हो उस अंदोलन को कि तुम अंदोलन करो हिंदी के खिलाफ वो तयार नहीं थे करने को बढ़काया उन्होंने और बढ़काया क्यों क्योंकि अंग्रेजों से उन्होंने तै कर लिया था कि भारत आज़ाद होगा तो हिंदी नहीं ना, इसके लिए इन्होंने दक्षन के लोगों को बढ़काया, कुछ नेताओं को, उन्होंने हिंदी विरोधी आंदोलन चलाया, उस आंदोलन की गूँज लोकसभा राज्यसभा में हुई, और ये कहा कि देखो, हिंदी लागू हुई, तो सारे देश में आग लग जाएगी, तो सम्विधान में एक ऐसा प्रावधान डाल दिया गया, जिसके कारण हिंदी का रास्ता हमेशा के लिए बंद हो गया, अब वो प्रावधान ये है कि हिंदी राज़ बहाशा तो है, राश्त्वभाशा नहीं है. तब तक नहीं हैं, जब तक कि भारत के सभी राज इसके लिए अपनी सहमती ना दें. तब तक हिंदी राश्त्वभाशा नहीं है. और राज्यों को नीचे ये कह दिया गया कि कभी मत देना सहमती हमारे पास वो चिठियां हैं जो केंदर सरकार के द्वारा लिखी गई तमिल नाडू के नेताओं को शर्म आती है कि वो चिठियां प्रधानमंत्री कारियाले से जारी होई है शर्म आती है एक तरफ लोगों को ये कहा जा रहा है कि आप शांत रहो धीरज रखो हम हिंदी को इस्थान दिलाएंगे दूसरी तरफ प्रधानमंत्री कारियाले से चिठियां आ रही हैं तमिल नाडू के मुख्यमंत्री को कि आप होने मत देना तो ये मैंने जो थोड़ी देर पहले का ना 120 करोड लोगों से धोखा हमारे देश के लोगों से धोखा हमारे लोगों द्वारा नेताओं के द्वारा ये है हमारी आजदी की कहानी तो सम्विदान मैं हमारे आँसू पोचने के लिए डाल दिया 15 साल के बाद हिंदी को भारत की राष्ट भाषा का दर्जा मिलेगा लेकिन शर्त ये है कि सभी राज्य उसके लिए सहमती दें तो वो 15 साल अभी तक पूरे ही नहीं हो पा रहे है क्योंकि कोई राज्य सहमती देने को तयार नहीं है क्योंकि राज्यों को पहले से कह दिया गया देना मत सहमती हाँ तो हिंदी फस गई इसलिए हिंदी हमारे संविधान की भाषा या संविधानिक दर्जा अभी तक हासिल नहीं कर पाई ये चालबाजी ये धोखा धड़ी भारत के उन लोगों के साथ जिनका वोट लेकर हमारे नेता 64 साल संसद में बैठते रहे उन लोगों से दोखा धड़ी और उस देश में दोखा धड़ी जहां सौ करोड से जादा लोग हिंदी जानते हों हिंदी समस्ते हों, हिंदी पढ़ते हों, हिंदी लिखते हों सो करोड से जादा लो उस देश के साथ ये दोखा धड़ी थोड़ा आगे बढ़ूं इस दोखा धड़ी को बनाए रखने के लिए कुछ कुतर्क विक्सित किये गए उन में से पहला कुतर्क ये कि हिंदी वेग्यानिक भाषा नहीं है अंग्रेजी हम इसलिए लगाए हुए है इस देश में कि हिंदी की भाषा वेग्यानिक तावाली नहीं है और ये सिद्ध कर दिया कि अंग्रेजी बहुत वेग्यानिक है मैंने इस फोड़ा भ्यास किया कि अंग्रेजी कितनी वेग्यानिक है तो पता चला अंग्रेजी हिंदी से भी गई बीती है मैं आपको सच यानकारी दे रहाँ अंग्रेजी से भी गई बीती माफ करना हिंदी से भी गई बीती अंग्रेजी है विज्ञान के मामले में किसी देश की भाषा की वैज्ञानिकता का आधार होता है कि उस भाशा में विग्यान की कितनी पुस्तकें लिखी गई, कितने शोध प्रबंद, जिनको आप रिसर्च पेपर कहते हैं, वो प्रस्तुत किये गई, और कितने जादा विग्यान के शब्दों को समाहित करने की ताकत उस भाशा में है, अंग्रेजी का हल तो बहुत खराब आपको मालूम है, दुनिया में सबसे कम विग्यान की पुस्तकें अंग्रेजी भाशा में ही लिखी गई हैं, पूरी दुनिया अगर विज्यान में लिखी जाने वाली पुस्तकों को आधार बनाएं तो सबसे ज़्यान की पुस्तकें लिखी गई हैं रूसी भाशा में सबसे ज़्यान और गनित गनित भी विज्यान का यह सा है तो विज्ञान और गणित में सबसे ज़्यादा पुस्तके हैं रूसी भाषा में और अंग्रेजी का नंबर अगर हम लगाएं तो रूसी भाषा के बाद फ्रेंच आती है फ्रेंच के बाद जर्मन आती है जर्मन के बाद इस्पैनिश आती है उसके बाद हिंदी का नमबर है अंग्रेजी का नमबर तो दसमा है सबसे बड़ा झूट फैलाया पूरी दुनियา में कि अंग्रेजी वैग्यानिकों की भाशा है बिलकुल नहीं है आपको सुनकर हैरानी होगी England में जितने बड़े वैग्यानिक हुए England से मतलब Britain पूरा England, Ireland और New South Wales सम इलाके मैं England की बात करूँगा Britain तो Britain में जितने वैग्यानिक हुए उन मैंसे किसी ने अंग्रेजी में काम नहीं किया ज्यादा Britain के वैग्यानिकों ने काम किया Scottish में Scottish अंग्रेजी से अलग भाषा है आपको मालूम अधिकांश वैग्यानिक Scottish है England के, Britain के Scottish में काम किया हुए और दूसरे नमबर पर जितने वैग्यानिक हैं Britain में वो हैं Irish भाषा के Ireland की भाषा Irish तो या तो ब्रेटेन के वैग्यानिकों ने Irish में काम किया Irish अलग भाषा है, अंग्रेजी से बिलकुल अलग है Scottish अलग है अंग्रेजी से Scottish अईरिश में सबसे ज़्यादा पुस्तकें बनी शोध प्रबंद प्रस्तुत हुए ये तो अंग्रेजों की चालाकी है कि Scottish और आईरिश शोध प्रबंदों को और पुस्तकों को उन्होंने अंग्रेजी में भाषा अंतर करके सारी दुनिया में प्रस्तुत कर दिया कि देखो ये अंग्रेजी का है अंग्रेजी का तो वो है ही नहीं तो सबसे बड़ा जूट के अंग्रेजी वेग्यानिक भाषा बिलकुल नहीं है अब दूसरे नमबर पर एक और बड़ा जूट सारी दुनिया में बोला गया भारत के लोगों को समझाने के लिए हम हिंदी की बात करें ना तो चुप हो जाए कि हिंदी की व्यग्यानिक्ता बहुत कम है अंग्रेजी की बहुत जादा जादातर पढ़े लेके भारतवासियों से जब बहस करो ना तो वो यही तरक देना शुरू करते तरक क्या कुतर कि जी अंग्रेजी में ही पढ़ाई हो सकती है हिंदी में नहीं हो सकती क्योंकि भाशा की ताकत अंग्रेजी की जादा है हिंदी की कम है क्योंकि जो हम पाठिक्रम पढ़ते हैं वो अंग्रेजी में अच्छा हिंदी में बेकार है और इस तरकी सच्चाई को जब परकते हैं जांचते हैं तो पता चलता है कि अंग्रेजी पाठिक्रम जो आप पढ़ते हो पाँच साल में अगर पूरी इमानदारी से सरल और बोध गम में हिंदी में वो पाठिक्रम में कर दूँ तो जो पाँच साल में आप पढ़ रहे हो दो साल में पढ़ लोगे तीन साल का समय बच जाएगा दिमाग का खर्चा बचेगा पैसे का खर्चा बचेगा और आपकी मेहनत बचेगी जो पास साल में पढ़ रहे हो वो दो साल में पढ़ लोगे क्यों कि विज्ञान को सरल तरीके से समझाने में हिंदी जितनी समर्थ है वो अंग्रेजी है ही नहीं और पाठिक्रम जो है सरल तरीके से आप समझ पाओ तो जल्दी खतम होगा नहीं तो उसके जो भारी-भारी शब्द है ना उनकी परिवाशा करने में ही आदा समय निकल जाता है सबसे बड़ा जूट भारत में फैला दिया और इस जूट को फैलाने में सरकार सरकारी तंतर के अधिकारी हमारी सरकार के बड़े-बड़े नेता जो नहीं चाहते के हिंदी आए उनका ये सारा कुछक्र शाजिश शडियंत्र क्योंकि ये सब समझ के किया जा रहा फिर एक कुतरक फैला गया भारत में हिंदी जो है न कला संस्कृत माफ करना अंग्रेजी कला संस्कृती की भाषा है हिंदी से अच्छी है अब अंग्रेजी में हमने ढूंडना शुरू किया कि कला और संस्कृती में क्या लिखा गया क्या छापा गया तो आपको सुनकर बड़ी हरानी होंगी कि सारी दुनिया में कला और संस्कृती के जो विशे माने जाते हैं उनमें सबसे ज़्यादा साहित है फ्रेंच भाषा का पूरी दुनिया जितने नाटक लिखे गए हैं फ्रेंच में किसी में नहीं है जितनी कहानिया लिखी गई हैं फ्रेंच में किसी में नहीं जितनी कविताएं लिखी गई हैं सारी दुनिया में फैला दिया इनों ने कि हिंदी जो है न सब्वे लोगों की माफ करना अंग्रेजी सब्वे लोगों की भाषा और हिंदी जैसे असब्वे लोगों की भाषा तो अब ये सब्विता का माफदंड क्या होता है भाई जरा इसको देखा जाए कि असब्ब किसको कहते हैं तो आप सब्ब्ब और असब्ब की परिभाषा ऐसे लगाओ कि गालियां जिस भाषा में जितनी जादा वो उतनी असब्ब यही तो और गालियां जिस भाषा में जितनी कम वो उतनी सब्ब अंग्रेजी जितनी गालियां पूरी दुनिया में किसी भा इसी भाषा में नहीं है तो अंग्रेजी तो सबसे असब विवाशा है और संयोग की बात कुछ ऐसी है कि दुनिया में सबसे कम गालियां हैं वो हिंदी में यह सबसे कम सबसे ज़्यादा गालियां अंग्रेजी तो ये तर्क भी जूटा है और एक तरक फैला गया, कुतरक सारे देश में, दुनिया में कि ये जो अंग्रेजी है ये अंग्रेजी बुद्धिमानों की भाषा है बुद्धिमानों की भाषा अंग्रेजी में एक शब्द है intellectual, उनकी भाषा है हमने ढूंडना शुरू किया कि ये अंग्रेजी में कितने बुद्धिमान और विद्धिमान हुए है तो सबसे कम विद्धिमान अंग्रेजी में ही है सारी दुनिया जब बुद्धिमान का अध्यन किया मैंने तो पता चला सबसे जादा बुद्धिमान और विद्धिमान स्कॉटिश में हैं, आईरिश में है और वेलच एक जो एरिया है न एक छेत्र है, New Saudi डाय की अपनी भाष्छा ए वेलच तो वेलच में आईरिश में छोटिश में सबस्धा विद्वान सबस्धा बुध्द्धिमा अंग्रेजी तो एंग्लेंड में ये सुनने वाले भेड़ बक्रियों को उनकी भाषा होती थी अंग्रेजी और उनकी सामन ने बोलचाल की भाषा के शब्द हैं अंग्रेजी में इसलिए सबसे जाद है सब तरह के कुतरक फैला दिये सारे वेशाद फिर एक आया अंग्रेजी का शब्द भंडार बहुत बड़ा है सम्रुद भाषा अंग्रेजी सम्रुद भाषा अब अंग्रेजी के शब्द भंडार को हमने खोज लिया जब से अंग्रेजी आई एक तो अंग्रेजी आये हुए जादा दिन नहीं हुआ आपको मालूम है अंग्रेजी बिलकुल नहीं भाषा है ज्यादा पुरानी नहीं ये तेरवी चौदवी शतापदी में ठीक से विक्सित होई इंग्लेंड में उसके पहले तो इंग्लेंड में ज्यादा तर लोग ये स्कॉटेश, आयरेश, वेल्ज और बहुत बड़ा इंग्लेंड का फ्रेंच बोलता था फ्रेंच में लिखता था फ्रेंच बोलता था क्योंकि फ्रांसीसियों के गुलाम थे ये और हजार साल गुलाम रहे हैं अंग्रेज फ्रांसीसियों के एक हजार साल पहली शताबदी से लेके दसवी शताबदी तक फ्रांस के भिन भिन राजाओं का साशन चलता रहा इंग्लेंड में तो ये फ्रेंच के प्रभाव में थे हजार साल बाद में ये थोड़े आजाद हुए दसवी ग्यारवी शताबदी में 13-14 शताबदी था किनों ने अपनी अंग्रेजी को थोड़ा ठीक ठाक किया तब से अंग्रेजी शुरू हुई तो भाशा एकदम नहीं है बहुत पुरानी नहीं है शब्द बहुत कम है अंग्रेजी के मूल शब्द अगर आप ढूनना शुरू करें तो इस समय सारी कोशिश, सारी ताकत, सारी मेहनत लगा देने के बाद मूल शब्द 65,000 हैं अंग्रेजी के और हमारे हिंदी के मूल शब्द 80,000,000 से ज़्यादा है और अगर संस्कृत को हिंदी की मा मान लें वैसे तो है ही मान क्या लें संस्कृत हिंदी को अगर हम एक ही जैसा माने क्योंकि संस्कृत को मने आम आदमी की बोलचाल में लाते-लाते हिंदी बनी है यसी हुआ है ना इस देश में संस्कृत में से हिंदी का विकास है तो संस्कृत के अगर शब्दों की संक्या तो ये तो 102 करोड से ज़ादा है मूल हिंदी शब्द असी लाग संस्कृत वाले तो 102 करोड से ज़ादा है और धातूओं के जो रूप हम जो है न संस्कृत में धातू होती है धातू रूप तब तो शब्द 102 अरब 80 करोड से ज़ादा हो जाते है 102 अरब 80 करोड इतने शब्दों का बंडर तो दुनिया की किसी भाषा में नहीं और हमारे यहां मूर्ख लोग ये तर्क देते रहते हैं कि समरुद भाषा अंग्रेजी 65,000 कुल शब्द है और अंग्रेजी में जो बाकी शब्द है ना जो आपको डिक्शनरी में दिखाई देते हैं वो तो सब दूसरी भाषाओं के हैं फ्रेंच में से लिया, लेटिन में से लिया, जर्मन में से लिया आइरिश में से लिया, स्कॉटिश में से लिया, वेल्श में से लिया हिंदी में से बहुत सारे शब्द नों ने ले रखे है क्योंकि उनको उसका अभी तक भाशा अंतर करना नहीं आ पाए तो बहुत सारी भाशाओं से लेके मिलाके आपने शब्द कोश बना लिए जिसमें डाई लाग पाँच लाग शब्द है मूल शब्द दो पैंसे ठजारी है और यही कारण है कि दुनिया की सभी अंतर राष्ट्रिय संस्थाओं में अंग्रेजी कामकाज की भाशा नहीं है सह्युक्त राष्ट का सारा कामकाज फ्रेंच में होता है और संयुक्त राश्ट की सभी संस्थाओं का काम का अज फ्रेंच में होता है अंग्रेजी में नहीं होता है क्योंकि शब्द नहीं है मैं तो अहरान हो गया जब ये सब मैंने खोजना शुरू किया तो ऐसी ऐसी बातें पता चली कि हमको बिल्कुल उल्टा पढ़ा दिया गया पिछले 64 साल उसका तो हिंदी दुनिया में शब्दों के भंडार में अंग्रेजी से बहुत उची है मैं तो आपको हिंदी की बात नहीं करता हिंदी की एक बोली की बात करो बोली जैसे ब्रजभाशा जैसे अवधी हिंदी तो इन सब का मिश्रित रूपी है ना ब्रजभाशा भी है अवधी भी है तो फिर ये भी है भोजपुरी भी है तो हमारी अवधी के शब्द अंग्रेजी से जादा है अवधी के शब्द ब्रजभाशा के शब्द अंग्रेजी से जादा है भोजपुरी के शब्द अंगरेजी से जादा है हमारे यहाँ भारत में एक छेत्र है कन्नोज, कानपुर के आसपास तो वहाँ की इस्थानिय बोली है कन्नोजी कन्नोजी बोली के शब्द अंगरेजी से जादा है तो हमारी तो इस्थानिय बोलियां जिनकी संख्या 1632 है इस देश में 1632 बोलियां है जो जीवित है इस समय देश में इन में से एक-एक बोली के शब्द अंग्रेजों से तीन गुने चार गुने जादा अंग्रेजी से तो किसी मामले में हिंदी कम नहीं है बलकि अंग्रेजी से सवाई है, डियोडी है, दो गुनी है कहीं-कहीं तीन गुनी है, कहीं-कहीं पांच गुनी और इसका उल्टा हमको 64 साल बताते रहे हमारे सरकारी अधिकारी हमारे बड़े-बड़े प्रधान मंत्री, हमारे बड़े-बड़े तमाम दूसरे लेता ताकि भारत के लोग हिंदी पे गौरव ना कर पाएं ये सब इसलिए किया गया कि हिंदी की हीनता में, हम डूबें और अपने हिंदी को डूबोएं हम यही मानें कि हमारी हिंदी तो वैज्यानिक नहीं है हमारी हिंदी तो समरुद्ध नहीं है हमारी हिंदी तो सब भी लोगों की भाशा नहीं है हमारी हिंदी में तो कला संस्कृती है ही नहीं हमारी हिंदी में तो यह नहीं उससे बड़ी शक्ति होती है उसको इस्तेमाल करने वाले लोग जितना जादा भाशा का आप उपियोग करेंगे भाशा की ताकत उतनी बढ़ेगी तो कोशिश और शड्यंत्र ये किया गया पिछले 64 साल कि हिंदी का उपियोग करने वाले कम से कम होते जाएं और हीन भाव से भरे रहें हर समय और वो हमने 64 साल में आ ही गया 1853 में मैकॉले ने एक बात कही थी मैकॉले मने थॉमस बेविंगटन मैकॉले जिसने अंग्रेजी भारत में लाई अंग्रेजी को भारत में स्थाफित करने वाला जो अंग्रेज मैकॉले वो 1834 में भारत आया और उसके कुछ साल यहां रहा फिर वापस इंग्लेंड गया और उसने एक बिल पास कराया ब्रिटिश पार्लेमेंट में कि भारत में अंग्रेजी भाषा की सिक्षा शुरू की जाए तो अंग्रेजी भाषा का बिल तो 1840 में बन गया था लेकिन किसी कारण से लटकते लटकते 1853 में पास हुआ तो 1853 में जब बिल पास हुआ ब्रिटिश पार्लेमेंट लोग सभा में तब उसने जो भाषन दिया तो उसने कहा कि भारत की हिंदी भारत की रीड की हड़ी है जिर अध्यान सुनना इस बाद भारत की जो भाषा हिंदी है वो भारत की रीड की हड़ी है मानि पूरा भारत इसी पे टिका हुआ है अब इस रीण की हड़ी को तोड़ दो तो भारत हमेशा के लिए गिर पड़ेगा ये उसके शब्द है मैकॉले के तो मैकॉले ने 1853 में अंग्रेजी भाषा को भारत की सिक्षा का मात्यम बनाने का जो कानून बनवा लिया वो इसी तरक के आधार पर अब वो लागू हो गया अब 1853 से वो लागू हुआ है 2010 तक भी वही चल रहा है मैकॉले ने तै कराया था कि भारत में मात्यम अंग्रेजी होगा सभी भाष मने ज्यान का पढ़ाई का ज्यान का वही आज तक चल आ रहा है समाज की भाषा हिंदी लेकिन राज की भाषा अंग्रेजी समाज की भाषा हिंदी सरकार की भाषा अंग्रेजी समाज की भाषा हिंदी विज्यान तकनी की अर्थशास्त्र समाजशास्र सब विश्यों की भाषा अंग्रेजी समाज की भशा हिंदी लेकिन संसद की भाषा अंग्रेजी ये सब 1853 वाले कानून के प्रतिरूप है मुझे नहीं लगता कि मैं कॉले मर गया है उसी की आत्मा है जो हम सब में प्रवेश कर गई है मैं अपने आपको भी उसमें मानता हूँ अलग नहीं मानता क्योंकि हम सब उसी अंग्रेजी सिख्षा में से पढ़कर निकले हैं न इसलिए मुझे परिचा देने में अच्छा नहीं लगता कोई वो सम्मान जनक नहीं है हम अपनी डिग्रियां बताते हैं वो एक तरह से अंग्रेजों का समान बढ़ते हैं हम उसमें भारत का समान नहीं है क्योंकि यह डिग्रियां तो सब अंग्रेज बना के गए न बी-ए, बी-कॉम, बी-ए-स-स, बी-टेक, एम-टेक, एम-बी-ए, बी-बी-ए यह तो सब अंग्रेजों की बनाई हुई इन्ही को तो गाते हैं ना हम हर जगे बाव ग्याख्यान के पहले मुझे बिल्कुल नहीं अच्छा लगता कि आप इसको गाएं और फिर सब को इसका हैसियत बताएं कि देखो यह कितना उंचा आदमी है क्योंकि अंग्रेजों के बनाई हुए कागच के टुकड़े हैं इसके पास बले उपर पूरा खाली है लेकिन कागच के कुछ टुकड़े हैं हमारे का और हम मूरखानन ऐसे हैं कि उन कागच के टुकड़ों को फ्रेम में लगा लगा कर घर में दीवार पे ड्रॉइंग रूम में डाइनिंग रूम में ये कागच के टुकड़े जिनका ग्यान से कोई लेना देना ने वो हमारे लिए महत्तु के हैं क्योंकि हम सब में मैकॉले की आत्मा ने प्रवेश किया हुआ है सच कह रहा हूँ आप से आज हिंदी दिवस है तो अपनी आत्मा लोचन भी हमें करने की जरूरत है और अगर नहीं मैकॉले की आत्मा हम में आई होती तो हमारे बच्चे कभी भी मम्मी डैडी नहीं बोल रहे होते ना कभी मम्मी पापा बोल रहे होते ना मम्मी का अर्थ मालूम है ना डैडी का अर्थ मालूम है बोल रहे हैं बस मम्मी का अर्थ होता है मरा हुआ जिसमें से जान निकल जाए वो मम्मी होती है और हम अपनी जीती जागती मा को मम्मी मम्मी बोलके मार डालने की तयारी है हमें मेकॉले ने प्रवेश कर रखा देड़ी माने होता है मरे हुए जैसा अंग्रेजी शब्द देड माने मरा हुआ डेड़ी मरे हुए जैसा तो डेड़ी बोल रहे हैं मम्मी बोल रहे हैं आंटी बोल रहे हैं अंकल बोल रहे हैं जिसका कोई मतलब नहीं कोई नहीं बता सकता कि आंटी का मतलब चाची है, कि ताई है, कि बुवा है, कि फूपी है, कि मामी है, कि मौसी है या ये सब है कोई नहीं बता सकता लेकिन हमारे बच्छे बोल रहे हैं आंटी, अंकल कोई नहीं बता सकता कि वो चाचा है कि ताओ है कि मामा है कि फूपा है कि मौसा है या मौसा का मौसा है मामा का मामा है कोई नहीं बता सकता लेकिन हमारे बच्चे बोल रहे हैं अंकल आंटी क्योंकि मैं कोले ने प्रवेश कर रखा है और ऐसे ऐसे विचित्र अनुभव आते है मुझे मैं किसी के घर में जाता हूं तो क्या दिखाई रेता ठिता जी का नाम राम दयाल मा माता जी गाइतृ गाइतृ देवी बेटे का नाम टिंकु ये मेकॉले की आलाद कहां से आ गया राम दयाल और गाईतरी देवी का टिंकू कहां से पैदा हुआ ये समझ में नहीं आद और अंग्रेजी डिक्ष्णरी अगर आप देखोगे तो टिंकू का अर्थ है आवारा लड़का सच में अंग्रेजी डिक्ष्णरी में टिंकू का मतलब है आवारा लड़का जो बाप की ना सुने, मा की ना सुने, घर के बाहर रहे, वो टिंकू है, अब यहां रामदयल और गाहितरी देवी का आज्याकारी बेटा टिंकू हो गया, मैकॉले जिंदवार, ये है मैकॉले की आतुब, हमारे घरों के बाहर नाम लिखे हुए हैं, क्या विचित्र विचित नाम है, ऐसे ऐसे नाम जो कभी हम सपने में न सोच सकें, ये तो हुआ यही कि 64 साल में हम हिंदी से विमुक हुए या हम हीन भावना में डूब गए, हमको हिंदी में अब कुछ ऐसा दिखता ही नहीं है, कि गौरव कर सकें, इसलिए ये मम्मी, डैडी, अंकल, आंटी, टिं पिंकू, पिंकू, बबली, डबली, डिम्पल, पिंपल, ट्विंकल, ये सब घर में घुज गए, भले अर्थ नहीं मालूम, ट्विंकल का क्या मतलब है, लेकिन घर की बेटी का नाम है ट्विंकल खन्ना, मैंने पूछा एक बार उन से, कि आपके नाम का मतलब मालूम है पिंपल किसी का कुछ-कुछ विचित्र विचित्र से नाम, डबलू, बबलू, डॉली, डबलू, एक अंग्रेजी शब्द है, अक्षर है डबलू, उसका नाम से क्या लेना लेना, डबलू जो है ना प्रॉपर नाउन नहीं हो सकता कभी भी, लेकिन हम विचित्र लोग डबलू, बुल रहे हैं, तो मुश्किल हमारे साथ क्या हुए, मुझे जो दुख है, अंग्रेजों ने हमारे साथ शडियंत्र किया, अंग्रेजों के जाने के बाद हमारे ही अपने नेता, जो अंग्रेजों के बगत थे, उन्होंने हमको दोखा दिया लेकिन हमने भी अपने आपको बहुत दोखा दिया हमने इतना दोखा दिया कि उन्होंने जो कुछ कह दिया उसको हमने कभी जाचा नहीं, परका नहीं, देखा नहीं कि ये सच कह रहे हैं या जूट कह रहे हैं इन्होंने कह दिया जी हिंदी में विग्या नहीं पढ़ाया जा सकता हमने मान लिया उन्होंने कह दिया जी हिंदी में शब्द बहुत कम है हमने मान लिया उन्होंने कह दिया जी हिंदी तो मुरुखों की बाशा गवारों की हमने मान लिया अब ये जो हम किसी के कहने पर मानते चले गए और उसको जाँच नहीं की इससे बड़ी मुरुखता कुछ नहीं होती बाहर वाला कोई आके कुछ कह दे और हम उसकी जाँच परख ना करें उस कहे हुए को ही सत्ते मान लें तो ये डूब जाने के बराबर होता है हम 64 साल में ऐसी डूब गए इसलिए हिंदी का महत तो हिंदी का सम्मान हिंदी का गौरफ हम से चला गया तो सरकार में तो पहले से ही छोड़ रखा था इसलिए कोई बड़ा अंदोलन नहीं खड़ा होता कभी हुआ था एक बड़ा अंदोलन आरे समाजियों के बदौलत उनकी ताकत लेकिन उसके बाद तो खत्म लोहिया जी के जाने के बाद तो सन्नाटा है पूरे देश हिंदी के लिए कोई अंदोलन नहीं खड़ा हुआ और जो हो जाता तो ये दिन हमें नहीं देखना पड़ता जो आज हम रो रहे हैं न लिए के हिंदी हमारे संविधान की भाषा नहीं है इसके लिए रोना अपने आप से भी है कि हमने चुकर हिंदी को गिरा दिया अपने रोजमर्रा के जीवन में जब हम उसे सम्मान नहीं देंगे तो दूसरों से आप कैसे अपिक्षा करेंगे कि वो सम्मान दे तो आज मैं आपसे निवेदन करने आया कि इस हिंदी को अगर सच में आप इमानदारी से चाहते हैं कि देश के सम्वेधानिक पद पर ये विराजमान हो राश्ट्र भाशा ये बने तो इसके लिए पहले इज़त आपको इसकी बढ़ानी पड़ेगी तब सरकार और दूसरे लोग इसकी इज़त करना शुरू करें आप इसकी बेज़ती करते रहें और ये अपेक्षा करें कि सरकार कर देगी ये नहीं होने वाला आप पहले इसकी इज़त शुरू करिए आप इसका सम्मान शुरू करिए और मैं फिर कह रहा हूँ किसी भी भाशा की सबसे बड़ी इज़त और सबसे बड़ा सम्मान वो होता है जब हम भाशा को बार बार इस्तेमाल करते हैं और जादा से जादा उसको प्रयोग में लाते हैं जितना जादा प्रयोग आप हिंदी का करेंगे जितना जादा इस हिंदी का इस्तेमाल आप करेंगे अपने रोजमर्रा जीवन से लेकर अपने शोध प्रबंधों तक उतना ही जादा हिंदी का सम्मान बढ़ेगा और आप में अगर इसका आत्म गौरव आया हिंदी का सम्मान आपने बढ़ाया तो सरकार से तो करवाई लेंगे वो कौन सी बड़ी बात है सरकार तो कर देगी बहुत मुश्किल नहीं है अब इस देश में अब जमाना थोड़ा बदल गया है कैसे बदल गया कुछ ऐसा परिवर्तन आया पिछले 20 साल में कि हिंदी दक्षुन से लेकर उत्तर पूरप से लेकर पश्यम और भारत के बाहर अमेरिका यूरोप और कई जगे फैल गई 20 साल में ये परिवर्तन मैं देख रहा हूँ हिंदी का उप्योग बढ़ रहा है भारत में ही नहीं अमेरिका संयुक्त राष्ट महासभा में अब तक कुछ भाषाओं को विशेश दरजा मिला हुआ है जैसे फ्रेंच संयुक्त राष्ट में फ्रेंच तो मूल भाषा है अर्बिक अर्बी भाषा फिर चीनी चीन वालों की भाषा फिर स्पैनिश तो ऐसे पाच्छे भाषाओं को उन्होंने बहुत सम्मान दे रखा है संयुक्त राष्ट ने अब संयुक्त राष्ट गंभीरता से सोच रहा है कि हिंदी को भी वही दर्जा मिले जो फ्रेंच को है, स्पैनिश को है, अर्बी को है, चीनी को है वो हिंदी को भी मिले और संयुक्त राष्ट ने इस बार कहा भारसरकार से कि आपकी भाषा को हम सहयुक्त राष्ट की भाषा बनाना चाहते हैं, आप इस दिशा में थोड़ा प्रयास करें, हम भी आपका सहयूग करें। तो पता है क्या कहा उन्होंने, सहयुक्त राष्ट की संस्था है, इस्थाई समीती उन्होंने भारत सरकार को एक प्रस्ताओ दिया, कि हर साल भारत सरकार सत्तर करोड डॉलर खर्च करें, क्योंकि यहाँ जब हिंदी को हम फ्रेंच के इस तर पे ले आएंगे, तो सहयुक्त र करोड डॉलर का खर्च है, और इस समय सहयुक्त राष्ट जो है ना दिवालिया हो गया, वो कहते हैं जी हमारे पास तो पैसे हैं नहीं, हमारे पास तो अपने करमचारियों को तनखा देने के पैसे नहीं हैं, तो आप अगर सत्तर करोड डॉलर प्रतिवर्श हम को दे सकें भारत से, तो हिंदी का वो इस्तर हो जाएगा, जो वहाँ फ्रेंच का है, अर्बी का है, चीनी का है, स्पैनिश का है, मने हिंदी की हैसियत संयुक्त राष्ट की भाषा वाली हो जाएगी, संयुक्त राष्ट इसको सैध्धान्तिक रूप से मान चुका है, बस भारत सरकार देरी कर रही है भारत सरकार अभी तक ये तहनी कर पाई है कि ये 70 करोड डॉलर दिये जाएं कि न दिये जाएं भारत सरकार का माने भारत के अधिकारी ये उसमें अडंगे लगा रहे हैं कह रहे हैं जी फाल्तू खर्चा है इससे कोई फाइदा नहीं होने वाला है ये अधिकारी अपनी जेब में जो डालने हैं वो सब अच्छा खर्चा है और हिंदी के लिए 70 करोड डालर खर्चो तो ये फाल्टू हो गया तो ऐसे जिन अधिकारीों ने अडंगे लगा रखे हैं उनको हमने चिन्नित कर लिया है और उन पर हम इतना दबाव डाल रहे हैं कि वो दो-चार महिने में अपने इस दुराग्रे को छोड़ ही देंगे और 70 करोड डालर तो निकली आएगा क्योंगी 70 करोड डालर कोई बहुत बड़ी रकम थोड़ी है भारत के देश में जहां साड़े ग्यारे लाख करोड का वजट हो वहाँ 400 करोड रुपए बैठता है 70 करोड डालर कौन सी बड़ी रकम साड़े 300 करोड बैठता है तो साड़े 300 करोड रुपए कोई बहुत बड़ी रकम नहीं है अगर हम हर साल ये खर्च करें वहां हो गया सायुकत राष्ट में तो भारत में हो जाएगा क्योंकि हम तो मैकॉले पलट है न हम तो तब किसी का सम्मान करते हैं जब वो विलायत से आ जाता है योग जब विलायत से योगा होके आया तब हमने सम्मान करना शुरू की ऐसे थोड़ी करते योग का सम्माद तो हिंदी पहले संयुक्त राष्ट में इस्थापित होगी तब भारत सरकार मानेगी इसको कि अब तो संयुक्त राष्ट में होई गई है तो शरम से डूब मरना तो इसलिए हंदी को फिर भारत में वो इस्थाफित करेंगे तो हम कोशुष कर रहे हैं कि स्वैयुक्त्राश़््ट में जल्दी से जल्दी हंदी को जो दरजा देने की बात वो कह रहे हैं वो मिल जाए स्वैयुक्त्राश्ट के कुछ लोगों से हमारी चर्चा हो रही ही पिछले कुछ 6-8 महीने से तो उनसे मैंने पूछा कि आखिर आपको हिंदी में क्या विशेष्टा दिख रही है जो आप ये चाहते हैं कि स्वायुक्तराष्ट की भाषा हो जाए तो उनका रे हिंदी में तो उतना ही दम है जितना चीनी भाषा में वो कहते हैं हिंदी में उससे ज्याद दम है जितना फ्रेंच में वो कहते हैं हिंदी में तो और भाषाओं से ज्याद दम है वो कहते हैं फ्रेंच तो इतनी बोली और पढ़ी नहीं जाती पूरी दुनिया में उससे जाए तो हिंदी बोली और पढ़ी जाती तो वो मानते हैं कि हिंदी में दम है और उसका कारण वो मानते हैं कि हिंदी का संस्कृत से जुड़ाओ वो कहते हैं यह जो संस्कृत से आपका जुड़ाओ है यह आपकी ताकत है तो संयुक्त राश्ट ने अब ये मान लिया और दुनिया भी धीरे-धीरे मान रही है आपको मालूम है दुनिया में कई ऐसे बड़े टेलिवीजन चलाने वाली कमपनिया हैं जिनोंने अपने विशेश हिंदी चैनल शुरू किये पिछले 20 साल एक तो सबसे बड़ा उधारन दूँ चीन जो भारत का धुर विरोधी है उसने हिंदी रेडियो शुरू किया मालूम है आपको और चीन का हिंदी रेडियो हमारे रेडियो से अच्छा और साफ सुनाई देता है पूरी दुनिया में सुन के देख लो कारण जानते हैं क्योंकि चीन की सरकार कहती है कि 100 करोड से जादा हिंदी भाशी है दुनिया में इसलिए उनका रेडियो दिन दूना राज चौगुना बढ़ रहा है उसकी लोक प्रियता बढ़ रही है दुनिया की सबसे बड़ी ब्रिटिश ब्रॉडकॉस्टिंग कॉर्पोरेशन संस्था अब तक हिंदी में समाचार देती थी दिन में एक गंटे मानि पहले तो आदा गंटे आते थे फिर एक गंटे हो अब पूरा हिंदी का एक चैनल ही शुरू कर रहे हैं वो थोड़े दिन में चालू होने जा रहा है चौबीस घंटे अब बीबीसी हिंदी पे आ रही है चीन ने हिंदी का रेडियो शुरू कर दिया जर्मनी की सरकार का हिंदी रेडियो चालू है इस समय मालूम है आपको धुआधार चल रहा है खूब सुना जाता है जर्मन रेडियो जो हिंदी में आता है फ्रांस की सरकार तैयारी कर रही है हिंदी रेडियो शुरू करने की इस्पेन में तैयारी चल रही है तो दुनिया भर के देशों में अब हिंदी के प्रती नजर कोई अंदेखा नहीं कर सकता क्योंकि दुनिया के कई देश इसमें समा जाएंगे इसलिए इसकी ताकत बहुत बढ़ी है और एक तीसरी बात ये हुई है कि हिंदी बोलने समझने जानने वालों का बाजार अब दुनिया में बहुत तेजी से बढ़ रहा है और हिंदी बोलने जानने समझने वालों की क्रेश शक्ती भी बहुत तेजी से बढ़ रहे है तो बहुत बड़ी संभावदा है दुनिया की कमपनियों के लिए तो बड़ी-बड़ी कमपनियों ने अपने विज्जापन हिंदी में शुरू कर दे बिटेन की कई बड़ी कमपनिया है जो हिंदी विग्यापन कर रहे है आज अमेरिका की कई बड़ी कमपनिया हिंदी विज्जापन कर रहे है और उनको ये समझ में आ रहा है कि हिंदी विग्यापन लोगों को उनका जल्दी समझ में आता है अंग्रेजी की तुलनाम तो कमपनियों को हिंदी की ताकत पता चल गई है, सरकारों को दुनिया में हिंदी की ताकत पता चल गई है अर्थ व्यवस्थाओं में जो हर समय काम में लगे रहने वाले अर्थशास्त्री हैं उनको हिंदी की ताकत का अंदाजा हो गया दुनिया के अर्थशास्त्री कह रहे हैं कि खाली हिंदी भाषा के आधार पर भारत का आर्थिक मुल्यंकन किया जाए तो भारत साड़े 400 से 500 लाख करोड रुपए वाला देश है यह अर्थशास्त्री अब मान रहे है तो अर्थशास्त्री की भाषा में हिंदी मजबूत हो रही है दुनिया के सरकारों की नजरों में हिंदी मजबूत हो रही है सैंक तो राष्ट में हिंदी मजबूत हो रही है क्यों? क्योंकि हिंदी बोलने वालों की संख्या धीरे धीरे लगातार बढ़ रही है बस आप से मेरा इतना ही निवेदन है कि ये दुनिया में जब हिंदी समर्थक और हिंदी सहयोगी बढ़ रहे है तो आप थोड़ा हिंदी का ज़्यादा सम्मान और ज़्यादा इज्जत करना शुरू कर दो तो ये सब काम पक्का हो जाएगा ये नहीं होना चाहिए कि दिया तले अंदेरा दुनिया बर में हिंदी सीखने समझने वालों की संख्या बढ़े सरकारे करूणों डॉलर का बजट उस पे लगाएं जर्मनी की सरकार ने तो विशे संस्थान बनाना शुरू कर दिया अर्बों डॉलर का बजट है कि जो हिंदी सीखे और सिखाएं संस्क्र सीखें और सिखाएं और यहाँ जब हैदराबाद आओं तो एयरपोर्ट से लेके शहर तक हर जगे पढ़ने को मिलता है पंद्र दिन में अंग्रेजी सीखिए तीस दिन में अंग्रेजी सीखिए शरम आती है यहाँ बोर्ड मिलने चाहिए तीस दिन में तेलगू सीखिए या दो महिने में तेलगू सीखिए या चार महीने में और अच्छी तेलगू सीखिए संस्कृत निष्ठ तेलगू सीखिए साहितिक तेलगू सीखिए ऐसे बोर्ड लगे हो यहाँ या हिंदी सीखिए यह अंग्रेजी सिखाने वाले कहां से पैदा हो गए हैदरबाद में यही है महकौले की आत्माए इन महकौले आत्माओं से पिंड छुड़ाओ अपना और इस समाज का तो पिंड कैसे छूटेगा इसके रास्ते हैं कि यह जितनी महकौले आत्माएं हैं इनसे असहयोग करो और इनका वहिशकार करो इनको अपने किसी सम्मान समारो में मत बुलाओ और इनका कोई सम्मान मत करो और इनसे कोई रिष्टा मत रखो आपके घर में शादी है अपने घर का निमंत्रन उनको मत देके आओ जो मैं कॉले मानस पुतर मत बुलाओ उनको अपने घर और उनके घर आप मच जाओ। देखो कैसे सुधरते हैं यह यह सब अल्पमत में हो जाएंगे थोड़ी ही देर में आप देख लेना। जैसे ही आपने इनसे रिष्टा तोड़ा और इनसे मुख मोड़ा यह सब तो अल्पमत में आ जाएंगे। इनकी जड़ें तो आपके पानी से सिंचित हो रही हैं। आपने इनकी जड़ों में पानी देना बंद किया। यह तो सूख जाएंगे सब के सब मर जाएंगे। जिंदा मत करो। जैसे मैं को ले मर गया वैसे यह भी मर जाएंगे। आप बस इनसे रिष्टा और व्यभार अपना कम कर दो तो इनकी अकल ठिकाने आ जाएगे। अब शुरू कहां से करना चुड़ी चुड़ी बात हैं। आपके घर कोई निमंतरन पत्र लेके आए बेटे या बेटे की श शादी का। और अगर वो अंग्रेजी में है उसी के सामने फाड़ के फेक तो। देखो क्या आसर होता है। मैंने किया यह। मैंने किया। एक बहुत इस देश के बहुत बड़े पुझी पती जिनका नाम मैं नहीं लोगा। वो आए अपने बेटी की शादी का निमंतरन द बहुत मेरे लिए तो यह काला खुर भेंज बरावर पढ़ूंगा क्या। किया आपको नहीं आती गांने का नहीं चुन हो पर और सुनेंगा नहीं था आच। बंद करलूँह अपने का, मुझे सुनना नहीं। कहने लगे तब आप शादी में नहीं आएंगे मैंने का फाड़ने का मतलब यह है कि मैं नहीं आऊंगा कहने लगे स्वामी जी मैंने का उनको भी नहीं जाने दूँगा परिणाम जानते क्या हुआ जब उनको मैंने का कि स्वामी जी को भी नहीं जाने दूँगा तब वो लोटे फिर उन्होंने हिंदी में निमंतरन बनाया, फिर मुझे देने आए, स्वामी जी को भी दिया, तब स्वामी जी ने उनको आशिरवाद दिया, हम भी गए उनकी शाज़िए। एक जटके में ठीक हो गए वो, सारा अंग्रेजी गुरूर उनका निकल गया, होता क्या है, कि हम चुकि विरोध नहीं करते, इसलिए सामने वाले को लगता है, कि सवच्छा है जो हम कर रहे, एक आदमी भी विरोध करना शुरू करे, भले वो कम है, लेकिन थोड़े दिन में वो ताकतवर हो जाता है, तो आपके पास अगर कोई अंग्रेजी निमंतरन पत्र लेके आए, तो आप यही करो उसका, और उससे को या तो तेलगू में ले आओ, या हिंदी में ले आओ, अंग्रेजी निमंतरन पत्र पे हम नहीं जाएंगे कहीं भी, यहां से शुरू करो, फिर अपने बच्चों के नाम बदलो ये पिंकू, टिंकू, बबली, डबली, ट्विंकल, डिंपल, पिंपल ये सब बन करो अच्छे-च्छे हिंदी में नाम है, संस्कृत में बहुत अच्छे नाम है वो सब नामों से बच्चों को बुलाओ इसके लिए थोड़ा भ्यास करना पड़ेगा क्योंकि जवान पे चड़ गया टिंकू उतरने में देर लगेगी लेकिन प्रयास के साथ आप करोगे तो थोड़े दिन में उतर जाए और बच्चों को समझाओ कि आपका जो व्यक्तित्तो है वो टिंकू नहीं है वो कुछ भी है राम है, श्याम है, मोहन है, क्रशन है, जो भी है टिंकू नहीं तो बच्चे भी समझेंगे आप भी करोगे तो नाम अपने सब हिंदी में, तेलगू में, संस्कृत में और आपके घर में आने वाले निमंतरन पत्र सब तेलगू, हिंदी, आदी-आदी, संस्कृत वगेरा वगेरा फिर तीसरा काम घर के बाहर दरवाजे पर देखो कहीं अंग्रेजी में तो कुछ नहीं लिखवा रखा आरसी मिश्रा एपी शर्मा, ये क्या होता है एपी शर्मा आनंद प्रकाश शर्मा तो समझ में आता है, एपी शर्मा क्या है रमेश चंद्र मिश्रा समझ में आता है, आरसी मिश्रा क्या है ये मूर्खता कम करो कहते हैं जी हमने संग्षेप कर दिया किसने बोला था आपको संग्षेप करने को हमको तो बोलने में कोई तकलीफ ठोड़ी हो रही है, आनंद प्रकाश शर्मा हम बोल रहे हैं, तो संक्षेप करने की ज़रूरत क्या है? नाम के संक्षेप ठोड़ी हुआ करते हैं, दुनिया में, नाम जो है न, एक ऐसी संग्या है, जिसका संक्षेपती करण नहीं होता, और नाम एक ऐसी संग्या है जिसको बदल नहीं सकते है वो जो है सो है आनन्द प्रकाश है तो है राम प्रकाश है तो है लक्ष्मन प्रकाश है तो है अब इसका संग्षेप मत करो लक्षमन प्रकाश का LP मत करो आयन प्रकाश का AP मत करो रमेश चंदर का RC मत करो घर के बाहर जितने आपके बोर्ड लगे हैं नाम पटिन को ठीक कर लो यहां से शुरू करो चौधा काम क्या करना इजद बढ़ानी है हिंदी की अपने हस्ताक्षर हिंदी में करो पत्र लिख रहे हो तो हिंदी में लिखो पता लिख रहे हो तो हिंदी में लिखो कई महानवाब हैं पत्र तो हिंदी में लिखते हैं पता जरूर अंग्रेजी में लिखेंगे और पत्र भी हिंदी में पता भी हिंदी में लेकिन हस्ताक्षर जरूर अंग्रेजी में करेंगे क्या मोह है ऐसा मोह हस्ताक्षर अंग्रेजी में हर समय ये मोह को छोड़ो क्योंकि इज़त बढ़ानी है आपको हिंदी के तो हस्ताक्षर हिंदी में करो बहुत अच्छा होगा तेल भू में करो हिंदी की बेहन तो है हिंदी नहीं तो हिंदी की बेहन है मा नहीं तो मौसी तो है तो मौसी की भी तो कोई इज़त है मा के जैसी है इसलिए मौसी है तो या तो तेलगू में करो नहीं तो हिंदी में करो नहीं तो संस्कृत में करो हस्ताक्षर और अभी भारत सरकार के कुछ प्रयास हुए है जिसके आधार पर हर बैंक हिंदी हस्ताक्षर किये चेक को स्विकार करने के लिए उत्तरदाई है मना नहीं कर सकता, मना करेगा तो बैंक का लाइसेंस रद दे तो इसका फाइदा उठाओ, हर बैंक आपका हिंदी चेक हस्ताक्षर वाला स्विकार करेगा हिंदी में लिखा हुआ चेक भी स्विकार करेगा, ड्राफ्ट भी हिंदी में लिखा हुआ तो आप अपने हस्ताक्षर हिंदी कर दो, बैंक में हस्ताक्षर का नमूना बदल दो, अगर कभी पहले अंग्रेजी हस्ताक्षर कर दिये गलती होगा यब ठीक कर लो, नमूना बदलने के लिए बैंक आपको समय देता है, मौलत देता है, तो अपने जीवन में छोटी-छोट चीजों से शुरू करो और फिर एक चीज करो कि ज्यादा से ज्यादा हिंदी शब्द आपके बंडार में हो बंडार माने दिमाग में इसके लिए हर दिन कुछ नए हिंदी शब्द सीखो और उनके उपियोग करो भाशा की ताकत मैं बार-बार कह रहा हूँ उपियोग से तै होती है जितना ज़्यादा उपियोग करोगे भाशा उतनी मजबूत होगी तो हिंदी का जादस जादा उपियोग हो तो जादस जादा शब्द आपको आने चाहिए तो शब्दों का भंडार बढ़ा करो हम कभी इमानदारी से ये लिखें कि हमें कितने हिंदी शब्द मालूम है तो शायद पांसो से हजार में सब की गिंती खतम हो जाएगी जबकि शब्दों की संख्या 80 लाक से जादा है तो सीखो नएने हिंदी शब्द और उसको सीखने के लिए आप पुस्तकों का सहारा लो देखो शब्द नए सीखना तो सबसे अच्छा तरीका है पुस्तकें पढ़ना पुस्तकें ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी की पढ़ो तो नएने शब्द आपके भंडार में आते ही जाएंगे आते ही जाएंगे जो पुस्तकें आपको पसंद हैं जैसे किसी को कहानी की पुस्तकें पसंद हैं वो पढ़ो किसी को कविता वाली तो वो पढ़ो किसी को उपन्यास पसंद हैं वो पढ़ो किसी को आर्थिक विशय की पुस्तकें पसंद हैं वो पढ़ो history माने इतिहास की तो वो पढ़ो पुस्तकें जादा से जादा पढ़ोगे शब्द बंडार बढ़ता ही जाएगा और जितने जादा शब्द आपके पास होंगे उतनी जादा मजबूती भाशा की आप में होगी और आप फिर उसका जादा सम्मान करेंगे और फिर दूसरा आपसे जादा सम्मान करेगा उसका और एक दो छोड़ जोटे काम आप कर सको अपने जीवन में तो बहुत अच्छा है कि आपने कोई प्रतिष्ठान बनाया माने कोई आपका व्यापारिक केंद्र है प्रतिष्ठान है कोशिश करो कि उसके नाम भी हिंदी में आजाए जितना जादा से जादा सम्मान नहीं तो तेलगू में आजाए तो आपके प्रतिष्ठान का नाम फिर आपके घर का नाम कई लोग घर का नाम रखते हैं तो घरों के नाम भी हमारे सब हिंदी में आजाए प्रतिष्ठान के नाम सब हिंदी में आ जाएं बच्चों के नाम हिंदी में आ जाएं पडोसियों परिवारों को इस संबोधन हमारे सारे हिंदी में आ जाएं इसमें बिल्कुल शरम मत महसूस करो कि अंकल की जगे किसी को भी चाचा कहो काका कहो कोई शरम की बात ने काका बहुत सम्मान जनक शब्द है चाचा बहुत सम्मान जनक शब्द ताउ कहो, मामा कहो, मौसा कहो जो कहनाएं कहो ये अंकल के चक्कर में, आंटी के चक्कर में ये सब हटाओ अपने जीवन और कुछ ऐसे फालतू अंग्रेजी शब्द हमने जबरजस्ती अपने जिन्दगी में लगा रखे हैं, जिनका कोई मतलब नहीं हमें भी नहीं मालूम Mother in law ये नहीं कहते हैं, ये सासु माँ हैं, कहते हैं Mother in law अभी Mother in law कौन सी है इधर वाली है, उधर वाली है, कौन सी है, पता तो चले Father in law पता ही नहीं, इधर वाली है, उधर वाली Brother in law तो बड़ा गोटाला है वो साला भी है, जीजा भी है हिंदी में साला जीजा दोनो विरोधी है साला माने पत्नी का भाई, जीजा माने बेहन का पती रिष्टों को अलग अलग करने के शब्द ही नहीं है क्योंकि रिष्टे ही नहीं है क्योंकि परिवार नहीं है क्योंकि शादी नहीं है जहां शादी नहीं जहां परिवार नहीं वहां रिष्टे नहीं वहां रिष्टों के अलग अलग नाम नहीं यह तो भारत है जहां पर श मैंसे हो जाएंगे. आप ऐसे ही संकल्प ले लो जैसे महात्मा गांधी ने इन्तीस मार्च उन्रीस सो अठारे को लिया. उन्हें ले का कि दुनिया को कह दो कि मौहंदास करमजन्ट 3 गांधी अंग्रे जी भूल गया. आप भी कह दो दुनिया को कि हम अंग्रे जी भूल गए हमको हिंदी मालूम है तमिल मालूम है तेलगू मालूम है कन्रण मालूम है संस्क्रिप मालूम है हिंदी अंग्रेजी सब मालू अंग्रेजी भूल गए हम नहीं आती हमको बात खतम और इसमें कोई शरम की बात नहीं है हमको अंग्रेजी नहीं आती तो किसी अंग्रेज को हिंदी नहीं आती तो बराबर हो गए कि नहीं हम अपने बच्चों को मार मार के जो अंग्रेजी सिखा रहे हैं आप एक बार लंदन का भ्रमन कर लो अंग्लेंड चले जाओ और वहाँ देखो कि कौन माबाप अपने बच्चे को मार मार के हिंदी सिखा रहा है एक भी अंग्रेज अगर मिल जाए आपको जो बच्चों को मार के हिंदी सिखा रहा हो तो उसी दिन से मैं अंग्रेजी छोड़ दूँगा हिंदी के बाद अंग्रेजी में लग जाओंगा अंग्रेजी अंतरराश्टी भाषा बिलकुल नहीं है दुनिया में 200 देश हैं उन में से सिर्फ 11 देशों में ही अंग्रेजी है और वो भी इंग्लेंड के गुलाम थे इसलिए अंग्रेजी है औस्टेलिया न्यूजिलेंड कनाडा ब्रटेन फिर बारत मंगला देश पाकिस् में जर्मन है स्वीडन में स्वीडिश है और आप डेनमार्क में जाओ तो डेनिश है सबसे छोटा देश डेनमार्क वहां भी डेनिश है सबसे छोटी भाषा है दुनिया की 70 लाख लोगों का देश है डेनमार्क अपनी भाषा नहीं छोड़ी उनोंने डेनमार्क में आप तो हर इंजिनिरिंग कॉलेज की पढ़ाई डेनिश में कराते हैं मेडिकल कॉलेज की पढ़ाई डेनिश में कराते हैं वो 70 लाग का देश मुश्किल से वो कहते हैं भाशा अगर हमने छोड़ी तो सब छूट जाएगा हमारा तो तो उनका आग्र है अगर इतना प्रवल है कि 70 लाग की आवादी वाले देश के लोग डैनिश में सब कर रहे हैं तो 120 करोड की आवादी वालों को तो और ज्यादा गर्व होना चाहिए तो आप मत छोड़ो इस हिंदी को रोज की बोलचाल में हिंदी सामन व्यवहार में हिंदी खास व्यवहार में भी हिंदी खास व्यवहार मानें आप शोद प्रवंद लिख रहे हैं कोई बहुत बड़े मूल चिंतन के विशय पर काम कर रहे हैं वहाँ भी आग्रे रखो हिंदी और एक छोटी सी आखरी बाद कि हिंदी का प्रयोग करते समय आप जितना ये ध्यान रखोगे कि सरल शब्द और छोटे वाक्य, सरल शब्द छोटे वाक्य, जितना आप ज़्यादा से ज़्यादा उप्योग में लाओगे, बोलना है, लिखना है, कहना है, उतनी ही हिंदी की लोग प्रियता बढ़ती जाए ये hindi का कुछ नुकसान हमारे ऐसे मित्रों ने भी किया है जो कलिश्ट कलिश्ट शब्दों का इस्तेमाल करते है जबर जस्ती फालतु का एहिंकार मन में पाल रखा है बारी शब्दों न चाहिए सामने वाले के समझ में नाय करो क्या उस बारी शब्द का कई बार अपने समझ में नहीं आता तो ये भगवान के लिए मत करो देखो ईश्वर के बारे में ये कहा जाता है कि ईश्वर जो है ना सीधी सच्ची बात को सबसे जल्दी सुनता है ठीक है तो सामने वाला भी सीधी सच्ची बात को सबसे जल्दी सुनता है जो ईश्वर करता वो ही सब करते है तो आपके सामने कोई व्यक्ती है बोल रहे हो तो सुनने वाला है लिख रहे हो तो पढ़ने वाला है और पढ़ा रहे हो तो कोई पढ़ने वाला है ये तीनो केटेगरी के, तीनों श्रैनी के लोग, सरल्शबद छोटे वाकिये, जितने कहोगे जितने उपयोग करोगे उतनी ही भाशा आपकी लोग्पृय होगी, और भाशा की लोग्पृयता मह ने, आपने बोला, उसने कहना शुरू कर दिया, उसने कहा फिर उसने कहना शुरू कर दिया उसने कहा फिर उसने ये लोक प्रियता और ये लोक प्रियता जितनी बढ़ेगी हिंदी की बहुत जल्दी हिंदी समवेधानी पद पर आ जाएगी आप बिल्कुल चिंता मत करो और अब हमने तो संकल्प ले लिया भारत स्वाविमान एक बिहान शुरू हुआ सारे देश में परम पुझनी स्वामी रामदेव जी के नेतरतु में तो हमने 64 काम करने का संकल्प लिया है उसमें से एक काम है कि भारत की पूरी सिक्षा व्यवस्था में से अंग्रे जी को निकाल बाहर करेंगे और हर सिक्षा आखे पाठिकरम में मात्र भषा होगी या राश्र भषा होगी ये हमारा संकल्प है हम तो करने ही वाले और 4-5 साल बाद ये होने वाला है तो 4-5 साल बाद जब ये हो जाएगा उसके लिए मैं आपको अबी से तयार कर रहा हूँ नहीं तो अचानक से हुआ तो आप ही बौखला जाओगे अगर हमने आज ही सारे देश में ये कर दिया कि अंग्रे जी भाषा को पाठी करम से निकाल दिया तो आप जैसे माता पिता ही हमारे खिलाफ खड़े हो जाएं हमारे बच्चे को पीछे करना चाहते हैं तो आपकी मानसिक्ता चार साल में तैयार हो जाए इसलिए मैंने कहा कि आप हिंदी का जितना उपयोग करेंगे जितना उसका प्रयोग करेंगे उतना उसकी स्वीकारिता बढ़ेगी उतनी उसकी लोगप्रियता बढ़ेगी और भाषा की ताकत है जादा से जादा लोगों के द्वारा उसका उप्योग किया जाना है तो आप अपने जीवन से इसको शुरू करें फिर आपके जो प्रतिनिदी हैं ना उनसे पूछें जिनको आप वोड देते हैं संसद में बेशते हैं उनसे पूछना शुरू कर दो कि भाईया 1950 में आपने तैय किया था कि 15 साल बाद अंग्रेजी हट जाएगी हिंदी आ जाएगी तो ये 15 साल कब पूरे हो रहा है 1950 हो गया 65 में 15 साल हो गए फिर अभी कितने साल हो गए कब तक करो गए और बता दो कि हम नहीं करेंगे तो फिर हम किसी को दूसरे को चुन लेंगे जो करेगा जरूरी है तुम्हारे ही ठेका ले रखा है कि तुम कोई चुन के वेज़ें वहां संसद में या तो तुम बताओ कि कितने दिन में करोगे नहीं तो तुम हट जाओ दूसरा कोई आएगा वो करेगा अब ये नहीं है कि पंद्रे साल की जगे साट साल हम इंतिजार करते रहें सत्तर साल इंतिजार करते रहें तो हमने तो नेताओं से खरी-खरी सुनाना शुरू कर दिया और नेताओं से ये कहना शुरू किया कि जब तुम वोट मांगने हिंदी में जा सकते हो तो संसद में हिंदी में बात क्यों नहीं करते हैं हमारे प्रदानमंतरी को कहा कि आप जब वोट मांगने गए थे तो आपने असमिया भाशा में व्याख्यान दिया क्योंकि उनकी सीट गोहाटी से है तो असम के लोगों को प्रफावित करने के लिए असम यह बोली उनोंने फिर कुछ हिंदी बोली फिर कुछ पंजाबी बोली और संसद में हर समय अंग्रेजी में बात करते रहती इसका मानिए यह तो बहुत बड़ा दोखा दे रहे हैं अपने लोगों से वोट मांगा तब आपने उनकी भाषा बोली और उन्होंने वोट दे दिया अब आप अंग्रेजी भाषा बोल रहे हैं यह कैसे चलेगा हमने प्रतिपक्षनेता को भी कहा श्री लाल कृषन अडवानी को आप अंग्रेजी में व्याक्यान क्यों देते हैं भाई जब आप हिंदी में वोट मांग सकते हैं तो संसत में अंग्रेजी में क्यों बोल रहे हैं तो अभी इनकी खिचाई करनी पड़ेगी सब के आप इनसे सवाल पूछते जाओ इनके पास जवाब नहीं हो तो ये खुद ही जगे छोड़ेंगे और वो जगे ऐसे लोगों द्वारा भरी जाएगी जो हिंदी की बात करेंगे राष्ट भाशा की बात करेंगे मात्र भाशा की बात करेंगे तो संसद में भी बदलाओ करना है हमारी नियाए पालिका में हमें बदलाओ करना है कि कोई भी मुकदमे का फैसला उस भाशा में होना चाहिए जिसमें वादी और प्रतिवादी समझ सके अगर वादी प्रतिवादी तेलगू वाला है तो फैसला तेलगू में आना चाहिए और कोई जज ये कहता है मुझे तेलगू नहीं आती तो उसको तेलगू सीखनी पड़ेगी नहीं सीखेगा तो नौकरी छोड़नी पड़ेगी ये नहीं हो सकता कि वो अंग्रेजी में फैसला देकर और भारत के तेलगू लोगों के पैसे पर अपनी तंखा बनाता रहे और फैसले अंग्रेजी में देता रहे ये तो अपमाने करोणों लोगों तो भारत की नियाए विवस्था को ये समझाना है कि फैसले उसी भाषा में आने चाहिए जिसमें लोग समस्ते और बहस भी उसी भाषा में होनी चाहिए जिसमें लोग समस्ते तो नियाए विवस्था से अंग्रेजी हटानी है पाठिक्रम सिक्षा से अंग्रेजी हटानी है हमारे वैज्ञानिक प्रयोग शालाओं से अंग्रेजी हमें हटानी है हमारी कृष्षी व्यवस्था और अर्थ व्यवस्था में से अंग्रेजी हमको हटानी है हर जगे से अंग्रेजी हटानी है तो आप बोलोगे अंग्रेजी जाएगी का अंग्रेजी जाएगी पुस्तकाले में बस और कहीं ने सब समाज के अलग-अलग अंगों से अंग्रेजी को हटा कर रखना है पुस्तकाले में जिसको पढ़ना है वो पुस्तकाले जाए पढ़े और अपना काम चला है समाज में अंग्रेजी नहीं होगी संसद में नहीं होगी नियायले में नहीं होगी हमारे बिग्यान प्रयोगशालाओं में नहीं होगी सरकारी दफ्तरों में नहीं होगी कामकाज के स्थान पर नहीं होगी अंग्रेजी होगी पुस्तकाले में जिसे बहुत सारी चीजें होती है ना अलग अलग जगे तो वैसे ही इसकी जगे पुस्तकाले या अंग्रेजी होगी इंग्लेंड में दो ही जगे हैं या तो हमारे पुस्तकाले में रहेगी आप जाओ पढ़ लो जिसको सीखना है समझ लो और अगर उप्योग करना है कर लो भाशा के इस तर पर हमारी उससे दुश्मनी नहीं है लेकिन वो हमारे व्यवहार में नहीं होगी व्यवहार में हमारी मात्रवाशरा ये दो बड़े संकल्प हमने कर लिए भारत स्वाबिमान की तरफ से और इन संकल्पों को पूरा करने के लिए दस करोड लोगों का संगठन बना रहे हैं और बहुत तेजी से हमारा संगठन बढ़ रहा है आपको खुशी होगी डेड़ साल हुआ ये संगठन बने 680 जिलों में हमारी शाखाएं खुल गई 2,50,000 हमारे पास इस समय पदादिकारी और योग सिक्षक हैं जो निस्वार्थ काम कर रहे हैं 11,000,000 अगले दो साल में आने की तैयारी में लगे हुए है 50,000,000 हमारे सामान सदस से बन चुके हैं हर दिन 10-15,000 लोग इसके सदस से बन रहे हैं 10 साल का लक्ष है कि 10 करोड सदस से हो जाएंगे और जिस दिन ये 10 करोड सदस से हो जाएंगे उस दिन हम सब करपाएंगे क्योंकि आप जानते हैं प्रजातंत्र में, लोकतंत्र में वही काम करवा पाते हैं जिनके पास जन्ता की ताकत है अच्छा हो या बुरा कोई भी काम तो हमें जन्ता की ताकत एकठी करके ये करवा लेना है तो हिंदी को वो इस्थान मिले, जो 64 साल पहले मिल जाना चाहिए था, मात्र भाशा ही नहीं, राश्ट भाशा के, सम्विधान इसकी सुईकरती प्रदान करे, और ऐसी सुईकरती प्रदान करे, कि भविश्य में कोई भी सरकार आए, वो उसे बदल ना पाए, आपको मालूम ह सम्विधान का कुछ हिस्सा जो है, बदला नहीं जा सकता, उस हिस्से में हम हिंदी को लाने वाले हैं, जिसको आप सम्विधान की प्रस्तावना कहते हैं, प्रस्तावना बदली नहीं जाते हैं, उसमें अडिशन हो सकता है, निकाल नहीं सकते हैं, अगर भारत के सम्विधा में एक शब्द डाला जा सकता है शोशलिजम तो हिंदी राष्ट्र भाषा भी आली आ सकते है उसी सम्मेदान आपको मालू है श्रीमती इंद्रा गांदी ने डाला था शोशलिजम और उस समय डाला था जब इमरजेंसी लगाई थी तो अगर समाजबाद आ सकता है तो हिंदी राष्ट्र भाषा होगी देश की इतना वाक्य भी प्रस्तावना में आ सकता है और अगर उसके साथ कुछ और जोड़ना है तो हिंदी राष्ट्र भाषा होगी और सभी राजभाषाएं होंगी तमिल, तेलगू, कन्नड, मले आलम, उडिया, बांगला ये सब राज भाशाएं होंगी हिंदी, राष्ट भाशा होगी किसी को कोई आपत्ती नहीं और ये बात हम सबसे करके देख चुके हैं वो कहते हैं कि सभी मात्र भाशाओं को आप राज भाशा बना दो सीखेंगे जब दुनिया की सबसे कचरा और रद्धी भाशा अंग्रेजी सीख सकते हैं तमिल क्यों नहीं सीखेंगे तमिल सीखेंगे, तेलगू सीखेंगे, कन्नड सीखेंगे, मले आलम सीखेंगे और हम जो स्कूल तै कर रहा है ना भाशा के लिए वो ये कि पूरे भारत में हर विद्ध्यार्थी को कम से कम तीन भाशा बच्पन से सिखाई जाएंगे एक तो उसकी मात्र भाशा वो तो सीखेगा इस वाववे और दो भाशाएं ऐसी एक उसकी राश्र भाशा मात्र भाशा राश्र भाशा अब जैसे आंदर के बच्चे हैं सब तेलगू सीखेंगे हिंदी सीखेंगे और एक सीखेंगे पडोसी राज्य की भाशा आंदर के पडोस में तमिल नाडू है तो सब तमिल सीखेंगे और तमिल नाडू वाले तेलगू सीखेंगे इसी तरह से हम हिंदी वाले तमिल और तेलगू सीखेंगे, कन्रण सीखेंगे, मल्यालम सीखेंगे बच्चों को बच्चपन से भाषा सिखाओ तो बहुत अच्छे से सीखते हैं, जल्दी सीखते हैं तो हर बच्चे को तीन चार भाषा हैं अगर भारत की आ गई तो उसका तो काम चलने ही वाला है, और इससे राष्ट्री एकता मजबूत होगी उत्तर वाले तमिल तेलगू कन्रण सीख लें, तो दक्षण वालों को हिंदी सीखने में कोई आपत्ती नहीं है तो पहल हम करेंगे उत्तर भारत वाले कि हम सीखेंगे तमिल, तेलगू, कन्रण, मले आलम तो फिर यहां कैसे मना करेंगे हिंदी को सीखने ये तो गड़बडी ये हुई कि हम तमिल, तेलगू, कन्रण तो सीखते हैं नहीं अंग्रेजी सीख लेते अपने राज्य की भाषा अपने राष्टर की आती है नहीं दुनिया में 20,000 मील दूर की भाषा आती है करें क्या उसका जीवन में उपियोगी नहीं तो भाषा के इस्तर पर और धीरे धीरे हमारी कोशिश ये है कि सभी भाषाएं भारत की हैं और भारत इनी से बना है तो भारत की राष्ट्रिय एकता भी इसी में से निकलेगी तो ऐसा हमारा प्रयास है आप सब लोग इसमें थोड़ा सयोग करेंगे तो ये जरूर होने वाला है नहीं करेंगे तो भी होने वाला अंतिम बात कहके खतम करूँगा क्यों होने वाला है ध्यान से सुनिये भारत में जब भी कोई काम किसी सन्यासी ने शुरू किया है तो वो पूरा ही हुआ है भारत एक ऐसा आध्यात्मिक देश है कि जहां सन्यासी कोई काम शुरू करें तो ईश्वर भी उसको पूरा कराता है हमारे देश में उस दौर में जब अंग्रेजों का सामरा जिसारा च्छाया हुआ था तब एक सन्यासी परंपुजनी स्वामी दियानन सरस्वती ने प्रयास किया देश की आजादी के लिए स्वतंतरता के लिए हमें इतिहास के दस्तावेज जो मिले उनको देखकर हरानी होती है अभी थोड़े दिन से मैं कुछ इतिहास के दस्तावेज पढ़ रहा हूं तो पता चला जहासी की रानी लक्ष्मी भाई को अंग्रेजों से लडने की प्रयरना परंपुजनी स्वामी द महल चीन लिया अंग्रेजों ने पती चीन लिया ईश्वर ने बिद्वा हो गई अंग्रेजों ने संपती चीन लिया कुछ बचा नहीं तो एक बहुत छोटे से घर में जहासी के बाहर उसने बिद्वा का जीवन बिताना शुरू किया उस समय परंपुजनी स्वामी द्यान तरन्सरस्वती की प्रेरणा उसको होई और उसने तलबार उठाई और वही प्रेरणा फिर तात्यां टोपे को होई, उन्होंने तलबार उठाई, नाना सहाब पेश्वा को होई, वास्दे वलवन्थ फढखे खे को होई, और ऐसे 17, терan 708 क्रानतिकारियों को एक ही तरह की प् तो सन्यासी का संकल्प ऐसे पूरा होता है एक और सन्यासी हुए समर्थ गुरू रामदास महराष्ट में उस समय औरंग जेब का साशन था पूरे भारत पूर औरंग जेब बहुत अत्याचारी कुरूर राजा था आप सभी जानते हिंदूों को मारना पीटना, मुसल्मान बनाना हिंदूों के जन्यू काटता था जन्यू ना कटवाए कोई तो गर्दन काटता बहुत अत्याचार किया उस अत्याचारी और अंग जेब को खतम होना चाहिए ये पहला संकल्प था समर्थ गुरू रामदास का और सन्यासी ने संकल्प लिया तो देखो परमपिता परमात्मा ने दो महान आत्मा इस देश में बेज दी एक थे गुरू गोविंद सिंग उत्तर भारत में एक थे छत्रपती शिवाजी दक्षण भारत में दोनों ने अंग्रेजों से लड़ा आपको मालूम है गुरू गोविंद सिंग वो सिखों के दस्वे गुरू थे जिनके बच्चों को दीवार में चिनवा दिया गया औरंग जेब के दोरा लेकिन उन्होंने लड़ाई नहीं बंद की संगर्ष बंद नहीं किया और एक दिन का मुगल साशन दो करांति वीरों ने खतम करा द Also चत्रपती शिवा जी और गुरू गोविंद सिंग ये कैसे संभव है ये परंपिता पर्मात्मा की करपा हो तो संभव है और ये परंपिता पर्मात्मा की करपा कैसे होई एक सन्यासी का संकल्प था इसलिए एक और सन्यासी हुए हमारे देश में स्वामी रामानन तीर्थ आपको मालूम है हैधराबाद आजाद कराने का संकल्प उनी का था सबसे पहला क्योंकि निजाम तो बोलता था कि मैं तो पाकिस्तान लेके जाओंगा इसको जूनागड का नवाब कहता था मैं भी पाकिस्तान जाओंगा अपने राज्जी को लेके गोवा गुलाम था पुर्तगालियों का जूनागड हैधराबाद गुलाम था अपने अपने नवाबों का उस समय स्वामी रामानन तीर्थ ने संकल्प लिया कि भारत अगर आजाद है तो भारत की इंच इंच जमीन आजाद होनी चाहिए अब देखो स्वामी रामान तीर्थ ने संकल्प लिया भगवान ने सरदार बल्लब भाई पटेल को देश का ग्रह मंत्री बना दिया वो भगवान की कुछ लीला थी वरना उनको तो प्रधान मंत्री बनना था इस देश का लेकिन बन गए वो ग्रह मंत्री ग्रह मंत्री बनते ही उन्होंने जो प्रयास किये जुनागर, हैदराबाद, गोवा, ट्रावन कोड, भोपाल ऐसी 565 रियासतें भारत में मिली और भारत सच में आजाद हुआ मेरा कहना है कि जब जब सन्यासी संकल्प करते हैं ऐसा होता है, अब एक सन्यासी है स्वामी रामदेव जी उन्होंने संकल्प ले रखा कि भारत में स्वदेशी करण होना चाहिए भारती अता होनी चाहिए अंग्रेजी हटनी चाहिए अंग्रेजों के कानून हटने चाहिए ब्रश्टा चार खतम होना चाहिए गरीबी, भुक्मरी, बेकारी खतम होनी चाहिए बीमारियां खतम होनी चाहिए ऐसे उन्होंने संकल्प ले रखा 1857 में हम परंपुजने स्वामी द्यानन जी के साथ थे अब स्वामी रामदेव जी के साथ है दोनों एक ही परंपरा के सन्यासी और सन्यासी का संकल भारत में हमेशा पूरा हुआ है तो ये भी पूरा होगा इसलिए मैंने कहा आप सहयोग करें तो अच्छा है नहीं करेंगे तो भी होगा और जब हो जाएगा तब आपको अफसोस होगा हरे हमने क्यों ने इसमें सहयोग किया तो अफसोस ना करना पड़े चार साल बाद इसलिए आप इसमें सहयोग करें ये काम तो होने वाला है और कई बार मैं ये सोचता हूँ कि ये शायद ईश्वर की योजना है हम तो निमित्त मात रहें ईश्वर चाहता है कि अब भारत का भला हो अच्छा हो क्योंकि बहुत बुरा हो चुका है अब तक हर देश के इतिहास में एक दोर ऐसा आता है कि जब वो देश बिलकुल नीचे गिर जाता है फिर इतिहास में चक्र घूमता है फिर वो देश उपर उठता है तो अब ऐसा समय आया कि भारत को उपर उठना है तो ईश्वर ने ये योजना बनाई एक सन्यासी को भेज दिया अब हम सब को इकठा कर दिया उसके साथ और अच्छी बात यह हो रही है कि वो सन्यासी के साथ और भी बहुत सारे सन्यासी इकठे हो रहे है ये भारत स्वाभिमान अभियान में पता है इस समय परमपुजने स्वामी रामदेव जी तो मुख्य सेना पती है सत्तर और सन्यासी इसमें जुड़ चुके है ये बालू मैं आपको परमपुजने स्वामी सत्यमित्रानंद गिरी भारत माता मंदिरवाले वो इसमें जुड़ चुके परमपुजने स्वामी अवधेशानंद गिरी महामंडलेश्वर वो इसमें जुड़ चुके परंपुजनी स्वामी गोविंद देवगिरी वो इसमें जुड़ चुके परंपुजनी स्वामी जैंदर सरस्वती कामकोटी कांची पुरम वो इसमें जुड़ चुके परंपुजनिय मुरारी बापु वो इसमें जुड़ चुके परंपुजनिय सुधान्शुजी महराज वो इसमें जुड़ चुके परंपुजनिय प्रणव पंडिया गायत्री परिवार वो इसमें जुड़ चुके 70 ऐसे बड़े-बड़े संत तो जुड़ चुके हैं शायद अगले 4 साल में 100-500 और जुड़ेंगे और एक दिन मैंने सोचा कि ये सारे संत अगर देश में घूम गए तो क्या मुश्किल है एक दिन मैंने ये सब संतों के भगतों को जोड़ना शुरू किया कि इनके भगत कितने तो 50 करोड से जदा तो इनके भगत हैं देश में अगर ये सारे संत एक स्वर से एक बात कह देंगे तो 50 करोड लोगों के लिए तो पत्थर की लकीर है वो तो मुश्किल क्या है जिस देश के 50 करोड लोग एक तरफ हो जाएं वहां तो कुछ भी संभव है संसद बदल जाएगी, सम्विधान बदल जाएगा कानून बदल जाएगे क्योंकि सम्विधान बदलने के लिए जितनी ताकत चाहिए 50 करोड लोग तो बहुत होते है 411 संसद अगर आपके पास है तो आप सम्विधान बदल सकते है कानून बदल सकते है भाषा अंग्रेजी को हमेशा के लिए दफन कर सकते है कोई चू नहीं करेगा देश में हिंदी को जहां बिठाना है राष्ट भाषा के रूप में वहां बिठा सकते है हर काम हम कर सकते तो ये सन्यासी भी अब इकठे हो रहे है और आप भी इकठे हो रहे हैं सन्यासी भी इकठे हो रहे हैं तो हम सब इकठे होकर अब भारत का भलाकरी ही लेंगे क्योंकि ईश्वर भी यही चाहता है और आने वाला समय यही बता रहा है क्योंकि शुरू हुआ है सारी दुनिया में एक खेल जो ईश्वर का किया हुआ है मुझे तो ऐसा लगता है जिस अमेरिका ने हमारी गुलामी को पक्का किया था विंस्टन चर्चिल और क्लेमेंट एटली को पत्र लिखे कि भारत को वेस्टन और्बिट में ही रखना है वो अमेरिका अब धीरे धीरे नीचे आ रहा है अमेरिका की अर्थ व्यवस्था अमेरिका की राजनी थे अमेरिका की प्रसाशनिक व्यवस्था सब धीरे धीरे कमजोरी की तरफ बढ़ रही है अमेरिका देश पूरा का पूरा कमजोर हो रहा है उनके लोगों का जो हेकडी और हेंकार था वो सब निकल रहा है दीरे दीरे और आज अमेरिका जैसे देश को भारत की चिरोरी करनी पड़ रही है निकलियर बिल पास कराने के लिए कि हमारी कमपनियों को भारत में आने दो नहीं तो हम भूके मरने वाले तो अब अमेरिका नीचे आएगा तो यूरोप और नीचे आएगा यूरोप के कई देश दिवालिया हो चुके हैं आपको मालूम है उन्होंने उपर से धपोर शंकी अपना आवरन ओड रखा है अंदर से सब दिवालिया ब्रिटेन दिवालिया हो चुका है ग्रीस पूरा दिवालिया हो चुका है इस्पेन की हालत बहुत खराब है पुर्टगाल और बुरी हालत में है 23 देश यूरोप के लगबग दिवालिया हो चुके है अमेरिका लगबग दिवालिया है आज अमेरिका इतना करजदार है कि चीन देश अगर अमेरिका से कल ये कह दे कि मेरे सारे पैसे वापस कर दो अमेरिका की एक एक पाई बिग जाएगी और वो चीन का करजा नहीं चुका पाएगा चीन ने खरीद लिया पूरे अमेरिका को इतना बुरा हाल है अमेरिका का तो अमेरिका जाएगा नीचे यूरोप जाएगा नीचे तो पक्की बात है भारत आएगा उपर क्योंकि एक पूरब है एक पश्चम है पश्यम नीचे आएगा तो पूरवू पर आएगा और पहले भी ऐसा ही था एक जमाने में पूरवू पर था तो ये पश्यम बिलकुल गर्त में था अब फिर वही चक्र चल रहा है तो ईश्वर की भी योजना यही है कि अब पश्यम नीचे आए पूर्वू पर उठे और आप थोड़ा थोड़ा सहयोग करोगे तो श्रे आपको मिलेगा करवाएगा तो वो क्योंकि योजना तो उसकी है आप तो वैसे ही श्रे पाजाओगे तो मैं तो आपको निमंत्रन देने आया कि आजाओ जल्दी से इसमें चार साल बाद जब ये सफल होगा तो श्रे आपको मिलेगा करवाएगा तो परमपिता परमात्मा हम तो निमित्त हैं और सारे साधू सन्यासी और संतों का आशीरवात धीरे धीरे जिसे एक काम पर केंद्रित हो जाता है उस काम में शक्ती बहुत आ जाती है अपना भारत विश्व गुरू फिर बनेगा हिंदी राश्व भाषा नहीं विश्व भाषा बनेगी ऐसा हमें सपना देखना है और इस सपने को पूरा करने के लिए अपनी पूरी ताकत तन्मंधन लगा देना है यही भावनाए लेकर मैं आया आज हिंदी दिवस पर आप एक संकल्प लेकर जाएं कि अपनी हिंदी राश्व भाषा ही ना बने विश्व भाषा बने और मैंने एक ही बात कही वो ध्यान रखने की है भाषा का जितना ज़्यादा उप्योग होता है उसकी ताकत उतनी बढ़ती है तो हिंदी का उप्योग आप अपनी जीवन में इतना बढ़ा दीजिए कि राश्व की ये ताकत बने फिर एश्या खंड में बढ़ जाए इसका उप्योग तो ये एश्या की ताकत बने फिर विश्व में तो विश्व में ये ताकत बन जाए विश्व भाषा बन जाए मेरा इशारा है सयुक्त राष्ट जिस दिन इसको स्वीकार कर लेगा उस दिन ये विश्व भाषा हो जाएगी और उसके लिए हम सब लगेंगे प्राणपन से इसी भावना से इश्वर हमको शक्ति दे सामर्थ दे हमारी सद बुद्धी को सही काम में लगाए रखे